हेलो डियर स्टुडेंट्स वेल्कम तु मैट्रिक्स सायन्स अकाडेमी आच्या है सेशन मदे आपन ड्यूल नेचर ऑफ रेडियेशन और मैटर हाच चाप्टर रिवाइस करना रहाथ हाच चाप्टर मौडन फिजिक चांटर है तो पा नंबर ऑफ फॉर्मुलेज या चाप् पार्टिकल नेचर स्टुड़ी गोरिया था लाइट सा पार्टिकल जोस्तो जला अपन फोटोन मनतों बेसिकली फोटोन काया है एक्सप्रिमेंटल सेटप यूज केला एक्सप्रिमेंट चूब्जर्वेशन काय होते हैं ग्राफ रिलेटेड स्टड़ी करना रहा है क्लासिकल वेव थेरी होती एसा कंपेरेजन केले फोटोन चा बेसिस वर हीजी पार्टिकल थेरी बनो ली तेचास होगा दोगां चा मोर और लेस अब्जर्वेशन से मत है पन जे डिफरेंट है तेचा आपन अब्भास कर या तेन यहास बेसिस वर एक छोटास अप्लिकेश असलब आए जे आसा प्रोपोस के लिए ले डीब्रॉय ने तो अब फोटोएलेक्ट्रिक एफेक्ट से बेसिक पाता ना लाइट चा पाट स्टेडिस कराव लगते लाइट एकदा आपन मनल कि लाइट से वेव नेचर आपन लोवर स्टैंडर्ला स्टेडिके ले या वेव प्रोपोगेशन ओफ लाइट लाइट एका स्ट्रेट लाइन मदे प्रोपोगेट होते यह आपन अल्रेडी एक्स्प्रेंड के ले ले बेस्ट आउन वेव थेरी देन सेकेंड लाइट चा रिफ्लेक्शन पन आपन शित्को क्लास 10 मदे पन आपलेल होते रिफ्लेक्शन ओ लाइट हापन पाट जालेला लोगर क्लाशे सलाब अगर अगर यूच किलेला पाह। 12 चा शांडर मधे वैउप्टिक्क श्राप्टर मधे आपन इंट्रफरन्स आफ लाइट पान सिकलेले देन diffraction of light आपन एक पाट है वेव अप्टिक्स मदे डिफ्रैक्शन ओप लाइट अपन है फिनामेना जर एक्स्प्रेंट कराया चासते तो लाइट से वेव नेचर लगते आशे पन कही फिनामेना आहे जीते लाइट से वेव नेचर सफिशन नहीं है एक्स्प्रेंट के जर स यॉझमन एक नेचर है असा संगने हो तयं मझे पार्टिकल नेचर्स एक वेव नेचर है अनि एक पार्टिकल नेचर एक पार्टिकल नेचर छाण सल्गशता कई एफेक्ट्स आँसला सिलाबस सब्स्पाग ऑंपले लाइट nhất शाच्यू तुन वागट् लाइट छा स्टार्टिंग ला ग्यामा रेज देन एक्स रेज आहे देन आल्ट्रा वोईलेट रेज आहे देन वीजिबल रीजन है मंझे वीप क्यों अर्चा पाइट है यहला मी वीजिबल आ सदा कोरें वीजिबल रीजन देन रेड चास बाजू ला आयार रीजन है इंफ्ला रेड दे माइक्रो वेव जाए और अर्ला रेडियो वेव जाहे शर्वोज आये ए रेडियेशन के आपाट है तो नाट ओन्ली लाइट ड्यु अन्ट नेचर है बट या पूर्ण सग्ड़ा इलेक्ट्रो मैगनेट स्पेक्ट्रम बद्या सर्व रिजन्स ला ड्यु ब्युल नेचर म मनघें वेव नेचर पनन उनछीर वंफेगी सॉड़ी कर अब आरका इस ब troph dollars सांजित एक लगे का ताइन ती एनजी पैकेट्स मेंडे स्पनल्च फोटन करतेट्ट्स लइट चाँ पार्टिकल लए आपन फोतौन मनना रहे तो फोटौनेद लइट चाँ पार्टिकल यह ची जी एनगेंगी असते जिला आपन e नेज आखान खोदौन अरे। लोगा याँ लाइट चाँ पार्टिकल चीडिपेंड करते ही फृक्वेंशिवर। लाइट चा फ्रिक्वेंसी वाथ, फ्रिक्वेंसील रापन сыn entrar ौअफ लेख, छेको केले लाएं जो Moran Physics केले आ फ्रिक्वेंसी आपन सwegen हेले नीह धीम एंपनिम हुंарा हान श сейчас, फ्रिक्वेंसील आचा में चाहां, छिर्डख क क्रांकर था कि ज्यामा रेमादी फ्रिक्वेंसी जासतास नर। आता लाइट्चा स्पीड चा फॉर्मलामा इत्ये C is equal to N lambda आस्तो N चायो जीदर मी फ्रिक्वेंसी साथी new आपरला, तो C बरोबर new lambda है जिकडे फ्रिक्वेंसी वाड़ाच चल्ली this would be wavelength своих so wavelength चाथ a relation मनुझा चाला wavelength यह साइड़ आवाढ़े Here wavelength EQ olarak जिकडे frequency जासते फ्रिक्वेंसी जासते तो energy जासतास जे relation आपन os frequency साथी वापरले each relation आपन energy साथी वापर नाट आतामी दोहांची फोटान केतले पितले वेल्ट्रो उने एल्ट्रोइलीट मि डाला-इल्पटन गेतला अनि एक मी इन्फरायरीट मिला फोटन गेतला तो ओव्वेस्लि एल्ट्रोइलीट चिजी ao्यजी हा हम्ता भीम्हेंशी जासता है ली अट्रॉंट्राग्नेटिक bol डाला उने फोटनख़ बाराइस टिकनी जाला है के में स्टित्पन धाले रासको, E is equal to H निवाला, अजो यह चे है, यह H ला आपन मंतो Planks constant, हाँ H ज़ा है, चेला आपन Planks constant होतो, H वाल्यू होती पा, 6.63, 10 raise to minus 34, ने ज़ा unit होतो, Joule second, इवन मी जर यहा new ला replace केला, इतुन दर मी new सा formula बनोला, frequency is equal to speed of light divided by wavelength, यहला जरी पूट केला, H C by lambda, यह एनर्जी साजो form आला है, यहला थोड़ से replace करोया था पन, energy proportional होती frequency ला, तो E is equal to आला होता H new, आनी new चे जागी में कायट हो शक्तो, H C by lambda, यह पहिला सेट आफ फॉर्मूल आप लेला मिलाला, E is equal to H new, और E is equal to H C by, आज आला energy of photon था फॉर्मूला, आज आला energy of photon, आता दर माला light चे एनर्जी पाही चाहसे, सम्दम्द मी एक light घेरली, सम्द एक torch घेरली आपन, यह torch, आनी यह torch मनना, सम्दम्द लाइट बाहर रहते, आता हम आई दिये, कि light एनर्जी पाकेट से, छोटे छोटे पार्टीकल से लाइट चे, आपन फोटान मनतो, सम्दम्द लाइट चे पार्टीकल से फोटान, आता मले यह light चे एनर्जी काड़ाई चाहसे, किती एनर्जी बाहर पढ़ते लाइट मन में, लेट से number of photons अस्ति लियान, light चे टोटल एनर्जी मला काड़ाई चे आसे, तो मिन number of photons गिल, multiplied by एक फोटान चे एनर्जी गिल, मैं जहाँ जला light चे एनर्जी चा फॉर्मूला, एनर्जी पर उनिट टाइम, तो हाँ मनला, एनर्जी चा फॉर्मूला थेवला, तो हाँ मनला, यह पीन number of photons per second, यहन stands for number of photons, अज़ा यहन आहे तो आहे number of photons, यहन आहे number of photons, तो पावर जर कल्कुलेट कराई चे जालीत, आजुनेक फॉर्मूला बेटला, पावर इस एक्वल्स टू, यहन इन्टू ह्निव बाई T, इवन यहला अपन हे पन करूशक्तो, लैंबडा मदे पन लिवुशक्तो, लैंबडा मदे लिलातर हा काय बनेल, यहन इन्टू हC बाई लैंबडा T, तो जर पावर विचारली, यहन एनर्जी आफ लाइट विचा अपन काल्कुलेट करूशक्तो, यहावर बेसिक बेसिक क्वेसिक विचारली जाता जसक्की आपलेला सांग इतला, क्वेस्टन पा, लैट ची फ्रिक्मेंसी दिली आपलेला, लेट से 3 इन्टू 10 रस टू 14 हर्ट्स, एक वैल्यू दिली, विचारला सांग, फोटों ची एनर पॉइंट मदे, अपन यह एच्चा वैल्यू ला एक शॉट्कर्ड लग्शा दिली, 6.63 मनजे अप्रोक्सिमेटली हाँ, 20 रस टू 20 रस टू मैनस 34 जाला, 6.66 मनजे 20 रस टू 20 रस टू गेतला फग्तो, 3 इंटू 10 रस टू 14 जाला, 3 3 कैंसल केला, रहाला 20 इंटू 10 रस 5000 रस टू उनित, अशे कादी वेवलेंग दिली, तरी आपने एंदर्जी काड़ू शकता आता, E is equals to HC by lambda, H ची वैल्यू अपन 20 रस टू 10 रस टू मैनस 34, C ची वैल्यू जाली 3 इंटू 10 रस टू 8, divided by lambda 5000 रस टू 5,000 इंटू 10 रस टू मैनस 10, numbers मी कैंसल केले, 3 आनी 3 कैंसल ची वैल्यू जाली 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 इजह जर तुम्हें ऑफ्जर करा लधी एनरजी जूल में आपन एक्स्प्रेस करतो है तो ये बाजूल आद पावर यहां कुछ छूटा है मजी ही एनरजी आज़ुं कुन तही एक्सिक्प्रेस करूशक्तोगा आपन फितने एवडा स्मॉल पावर एनर नहीं है तो एवडे म आटम चा वेवड़ ऑर्बीट चे एनर्जी काड़तो इवन फिजिक्स मदे आपन आटम न्यूकलिया मदे आपन इलेक्ट्रॉन होल्ट है यूनिट वापर दो रजिमा सब आटोम एक पाइटिकल सास्ता तुससे इलेक्ट्रॉन फोटॉन क्यों आटम छोटे-चोटा गुष था सरव सरव 2 आपन 1.6 से तो मजे 20 आपन 16 केल फिर पास बाइच्यार मजे ही वैल्यू आली 1.25 इलेक्ट्रॉन होल्ट आता आशी एक्स्प्रेस करना है हुजी जूल मदे एक्स्प्रेस करना है हुजी आपन इलेक्ट्रॉन होल्ट मदे एक्स्प्रेस करते है तो इतुन प आले यहाला दिवाइड करो लग्त dus academic प्रत्तिक वेड़ी आपले आला फ्रिक्वेंस यानी वेवलेंग दिले आवर इस प्रोसेस फॉलोग रहाएचे पड़ेचे साथी एक शॉटकट पनेवा महत्वाता फॉर्मुला का है जर आपले आला वेवलेंग दिले आशे लैंक्स्ट्रॉं यूनिट मादे तर हे जे एच इन्टू सी करून नंतर 1.6 ने डिवाइड करायाचे है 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 अपन हाँ शॉटकट लग्षाट्यू है एनर्जी काड़ाईचे आसेल तर 120040 divided by लैंबडा ची वेल्यू टाकली वक्त लैंबडा ची वेल्यू आसली पाई जा एंक्स्ट्रॉं मिनुट मदे तर आपलेले जा आ एंक्स्ट्रॉं मिनुट मदे आसला पाई जालाा तर आंसर एलेक्ट्रॉं मदे यह तर यह नानोमेटर मदे दीला तर आहे पावर एड्जेस करावे लगतेला अकॉडिंग तुम्हे काच कोंता तरे लक्साट्धों है कि एनर्जी जार इलेक्ट्रॉं होल्ट मदे काड़ा डिफाइन केला photon तेचा एनर्जी सा फॉर्मूला E is equal to H nu और Hc by lambda देन तेचा वरना light ची energy कशी calculate करूशक्तो light ची power कशी calculate करूशक्तो N मांजे number of photons है electromagnetic spectrum मादे कॉंध्या साइड ला frequency increase होतास्ते right to left कॉंध्या साइड ला wavelength increase होतास्ते wavelength increase होने मांजे gamma h wavelength smallest तेक दा तो समी पुड़े जाओ तो शी wavelength वाड़त वाड़त जाएगे लो तेरी wavelength अजुन जासते भी से अजुन जासते रेडियो वेस्याटिक तो आने हैचा मदे relation काई लक्षा ठोलगा कि energy frequency ला प्रोपोश्चनल है आने wavelength ला कशिया है इन्वर्स अजे energy frequency वाड़ी तर वाड़तास्ते आने जार wavelength वाड़ी तर एनर्जी कमी होतास्ते यह relations पन इंपोर्टन्ट है और पुड़े काया है पुड़े आहे पाँ photoelectric effect आधा आपन photoelectric effect डिटेल मदे शिखुआ कि photoelectric effect अस्तो गाए तब photoelectric effect मदे आसा अफजर जालापा ज़र आपन एक आधा metal चा piece गेतला एक metal चा तुकडा गेतला आनि यह metal चा piece हुआ ज़र आपन light incident के लिए light incident के लिए light incident के लिए बेसिकल आपन आपन एनर्जी चे पकेट्स ठाक ले फोटॉन इंसिदेंट के लिए तो राशे का यह photon फोटॉन्स ठाक ले तो यह चा मदे वेगवगडे metal मदे इलेक्ट्रॉन्स होते यह चा कड़े ज़र आपन suitable energy ची क्या suitable frequency ची energy light चीओ फोटॉन्स इंसिदेंट करतो तेमाई चातना इलेक्ट्रॉन्स बाहर रेता मेटल चा सर्पेस मतना असाज़ो एफेक्ट यहला आपन फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट मनतों सूटेबल फ्रिक्वेंसी ची लाइट इंसिदेंट के लाएं तर मेटल चा सर्फेस मतना इलेक्ट्रॉन्स बाहर रेने यहला आपन फोटो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट मनतों एकच कंडिशन सांगीत लिए फक्टत देनी सूटेबल फ्रिक्वेंसी किती एनर्जी टाकली तर नाइए एक सर्टन मिनिममम आमांट अफ एनर्जी पाएजे तर लाइट पर देत मेटल मदना इलेक्ट्रॉन्स बाहर रेता आता कुंत्य मेटल ला कुंत्य प्रकार्जी एनर्जी लागते बरुबर जसा ठेक्सबुक म यह सगले एकस्पिरिमेंटली देनने करूंद पाहिला होते है अपन आशे पनता ही मेटल सास्ता जसकी सोडियम जला पोटैश्यम जला मराबल कैल्सियम जला यह सगले एचा मदना कैल्सियम जला एचा मदना जर आपन विजिबल लाइट जरी टाकली यह नॉर्मल लाइट प्राव्च गेतली जा एक टॉर्च गेतली जा खाली जर में दोन मेटल टेवले जा हाएक मेटल चा पीस टेवला और हाएक मेटल चा पीस टेवला कि आहीं सब्सक्राइब वाएक में लाइट और ही जो कि लिया क्या बाएर यह था फॉटों जा फोटों ची एन्र फिक्स को रूपाएपन यह सब फोटों बाहेर है कि है यह मेटल चा पोटों सायत है आणि बीच आपन आत्म अधी इलेक्ट्रोंस आए आता यह दोनी वेगवेगड़ी मेटल से आता जमा मी फोटोंस इंसिदेंट करता है दोगान वर पन यह फोटोंस चीकाहितरी एनर्जी है अधा मेटल ए मदे सगले इलेक्ट्रोंस का एकात पोजिशन ला नहीं है काही इलेक्ट्रोंस साहिद जे सर्फेस वर है आता जमा हाँ फोटों यह इलेक्ट्रों वर इंसिदेंट होई जमा हाजो फेनामेन है फोटो एलेक्ट्री एफेक्ट्स है और वन टूवन फेनामेन है वन टूँ आन मझे काय है? एक फोटर्ण वन फोटर्ण इजयक्टस वन इलेक्टर्ण वन इलेक्ट्र्ण बन करें एक फोटर्ण ज़र यून पढ़ला है यह एलेक्ट्रॉन यूद शोटर्ण फोरने इनर्जी इOMब इनलेसे इंःचिर्णव मद्या है तो surrounded by so many electrons है तो यहला सम्दा बाहर रेला 5 लगते हैं एक जो आ है तो खुब bottom लाए यहला बाहर रेला let's say 10 electron hold लगते है और अजुन एक माजा करें दूसरा एक metal है त्या metal चासर भी regular electrons पाई ले फिर हाँ जो टॉपला है electron यहला बाहर रेला सम्दा अपलेला energy लगते है 5 electron hold 5 electron hold अजो मद्या है यहला लगते सम्दा 7 electron hold और जो एक दम खाली है तरह लगते 10 electron आता जम्दा मी दोनी ही metal वर एक एक photon incident करें तो हाँ electron बाहर रेना साथी 3 electron hold इतके energy लगते है आपन टकली है किते 10 electron hold हाँ electron 3 electron hold खर्च करें बाहर रेना साथी आणि 10-3 हेचा कडे 7 electron hold इतके energy बाखे है जा ही energy रहली ही तेची kinetic energy यह उड़ी energy गिवना electron पुरून जायल लिगून जायल इतना कितेची kinetic energy समद आता एक दूसरा electron आला आने हाँ दूसरा photon आला आने हाँ दूसरा photon पढ़ला या दूसरा electron होते आता हाँ दूसरा electron तेची 10 गेल आने हाँ पन बाहर रेना आता बाहर रेना तरह हेचा कडे 5 electron hold इनर्जी तरस सिमिलर वे मेदे तिसरा हेल आने हाँ तिसरा ला बाहर कडे यह चाकड आता बाहर आले आवर 0 electron होल्ट एनर्जी तेनी दहा photon ने दहा एनर्जी आंडी होती और electron ला पन भाहर एला दहा गी लिए जह चाकड एक काइनेटिक एनर्जी 0 आता similar case मी दुसरा metal साथी घेत लिए या metal साथी जर घेत लिए या metal साथी जर मी घेत ला हाथ केस एक फोटोन आला समझा आनी है चावर पढ़ला है चावर तहा बाहर एल आता यहला बाहर एनर्जी खर्च दगरावे लागली 5 आपन दहा आनली होती जाच आज है काइनेटिक एनर्जी है इसल पाथ इलेक्ट एलेक्टोन होल ते लिए बाहर अल्या चाटक शैजर दा झिलाः आता 13 Sinn गैनेटिक एंडर्या है ती डिफ्रेंट एवाले मेटल चाए लाट इसे मादे बाहरे रेड्या साथी 3 तीन होल लागते कमीद कमी तर्फेस वाले साथी अब गारे मेटल साथी एक मिनिममम अमॉंट ऑफ एनर्जी चैसे जला आपन एक्स्प्रेंद करता ना पाइनट या ले वर्क फॉंक्शन मुझे क्या होतहा।emyनीममउनेरजी जी इलेक्ट्रॉंला लागतें झूँजेक्ट आउट ओफ मेटल सर्फिस मेटल सार्फिस आधर भाहरेच आसे एलेक्ट्रॉंला जी मिनिममम एनर्जी लागतें चला आपन वर्क फॉंक्शन म Zack आता है work function metal to metal vary होता है किते स्पाना metal a साटी कमी किती लगते तीन metal b साटी किती लगते लगते 5 जो work function ही जी टर्म है depends on nature of metal depends on nature of metal नेचर of material नेचर of material तो जरा ता आपन यह 10 electron hold ला decrease करता लो समदा में यह 10 ची value कमी के लिए 5 electron hold के लिए हा वाला electron तो बाहर एनर था similar way मद हा वाला पन electron आने हा वाला पन electron बाहर एनर ने तो जसा मी एनर्जी कमी करत करत जओ तर एक लेवल आशे पनील कि समदा मी incident के लिए एनर्जी समदा दोन इलेक्ट्रोन होल्टे तो या metal चा सर्फिस मद ना तो मीत कमी लागा थो थी तीन इलेक्ट्रोन होल्ट पन मी बाहर यह नालो ए दोन इलेक्ट्रोन होल्ट यहार थक है बाहर उन अन्डेली एनर्जी बाहर एनर्जी जवडी लाखते चा पिक्षा कमी है ऍहां कि इसमाद इलेक्टों बहर एक है इनर मैं जह phenomena पोसीब माई फोटो इलेक्टिरिक इफेक्ट थेहली पॉसिबल है ढास अपन जी एनर्जी फोटान चे आंन तो है знает है जासता सिलिपाइजे कि महँदा ईक्वब पाइजे घोल मैν चे वर्क फंक्शन देख śay आता एनर्जी चा फॉर्मुला तम ही त्याप लेला ही एनर्जी कर्रस्पोंडिंग अस्ते कही तरी फ्रिक्वेंसी ला आता ही फ्रिक्वेंसी आशी असली पाई जे या ही जी एनर्जी वर्क फंक्शिन जी या ला corresponding पन एक frequency आसना रहे जशी या energy ला corresponding एक frequency है जशी हीप अंतर एक energy चाहे ना work function या energy ला corresponding एक energy आसे तो photoelectric effect थे हुआ पॉसिबल है जमा बाहरुन आले लिजी frequency आसे लाइची कि या minimum एका frequency चे पेक्षा जास्त आसलिबाईचे या frequency ला आच न्यू नॉट ला आपन threshold frequency मना तो photoelectric effect थे हुआ पॉसिबल है जमा आपन बाहरुन आले लिए energy वर्क function पेक्षा जास्त आस्ते तो बाहरुन आले ला light ची frequency ही पेक्षा तोड़ा से याला detail मदे explain करतो पा facial frequency काया समद आपने graph plot केला जैचा मदे x-axis वर है frequency या y-axis वर है energy फॉर्मूला काया होता e is equal to h-new photon चा एनर्जी सा formula होता पा e is equal to h-new आता बाहरुन आले लिए energy है let's say दहा electron होड़ी इतके energy है इकोंदे तरी frequency ला corresponding है हुके हालि और समद में energy कमी खेली होगे मझे frequency तो также energy प Beispiel कमी होते आज उन्हें दर frequency कमी करे तो आज उन एनर्जी कमी होते है ज़िया the lines to slow है अ बतला आर्म नो जिए अधिक कमी कि लिए frequency कमी के टे आज या पर वैल्यकमी होते स कोईव सब्तके हमारा था था मिनमम पाऊजरा आपन बोलो तो वर्क पॉन्ग्षे यह लाकरसपनिंग पन एक फिक्रीक्वेंस्य असली माईचे यह इनेचर पाहिए को स्नसील आपन अदि बोलो कि फिक्रिक्वेंस्य वाळ लि यह окोख essay पन वाडते है इनर्जी पन वाडते हैं पर अधने कि अचछी 15 में यहad hiach frequency डिलेख जाए हुआ अपाट माद में फोटो एलेक्टिक्रीक पॉसिवल उस नहीए ऑपन फ्रिक्वेंसि दीं लाइट ची फ्रिक्वेंसि थ्रेशवल्ड पक्षव कष्ण पायजे जासता और यह अपींसि पिक्वेंसि थ्याद हें नेरजी कष्ण पक्षण जासता उन्डैल वर्क सिमिलर वेव मदे जर मला वेवलेंग्ध सोबत हाज ग्राफ प्लोट कराए चासेल y-axis वर मी एनर्जी गेदो x-axis वर वेवलेंग्ध गेतली वेवलेंग्ध आने y-axis गेतली एनर्जी आता वेवलेंग्ध आनी एनर्जी मदे रिलेशन होता e is equal to hc by lambda e is inversely proportional to wavelength इनर्जी प्रपोर्शनल चा ग्राफ आसा तो जाए हाँ ग्राफ आसा है आसा ग्राफ रखो आता दोन वेवलेंग्ध गेतो एक तीन इलेक्ट्रॉन होल्ट वाली और जो वर्क फंक्शन ची वेल्यू तो कर्स्पॉन्दिंग एक व्येवलेंग्ध काड़ोंगे तो इक तीन इलेक्ट्रॉन होल्टी इतकी जर एनर्जी है या शेल तो जी एनर्जी एया शेल जर्ण लगते तो यह एक व्येवलेंगध आसा सब्सक्राइब या वेवलेंग्ट ला काई विल पा या वेवलेंग्ट ला करस्पोंडिंग जी एनर्जी है की एनर्जी एक वेवलेंग्ट होती लैम्डा या लेम्डाला कोरस्पोंडिंग एनर्जी होती तीन इलेक्टवन होती होती है वर्क फउंक्शन होती होती है जीअ कैस्प्ष माद या पॉसिवल ग्राहाल अरस नहीं है अच्छी एक व्यवलेंग ताहे पा, जै व्यवलेंग सम्झाटी बाहरो नालेली एनर्जी वर्क फूंक्षण चाईए उक्वल होते और यह व्यवलेंग ब्ला पन थ्रेशोल्ड व्यवलेंग महते हैं अच्छी नुऌनोट मांजे थ्रेशोल्ड फिक्वेंसी हैं धर्मी व्यवलेंग थ्रेश्वल पेक्षा कमी घेतली तो अब्वेसली एनरजी ची वैल्यू ही वर्क फॉंक्षन पेक्षा कशी होनारे जास्ते इन्शोर्ड अपलेले है समझागे से चामतना कि फोटो एलेक्ट्रिक्रिक्ट कदी पॉसिबल है जेवां वर्क फॉंक्षन पेक्षा आपन जास्ते एनर्जी आन्तो भाहरूं क्यों थ्रेश्वल्ड फ्रिक्वेंसी पेक्षा जास्त फ्रिक्वेंसी भाहरूं आली क्यों थ्रेश्वल्ड व्यवलेंग तेक्षा कमी व्यवलेंग तापन भाहरूं देली त्या केस मदे या तीन ही केस मदे फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पॉसिबल है और निव नौट आनि लैमडा नौट या आशा वैल्लिउ जैत फ्रिक्वेंसी चा कि जचा मदे बाउंट्रि कंडिशन मुद्शक्त आपन निव नौट आनि लैमडा नौट ला त्रेशोल्ड आनि त्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी आनि त्रेशोल्ड व्यवलेंग तो यह एक इंपोर्टन केस है कदी फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पॉसिबल आए एच और पन एमसी क्यों विचारतर फ्रिक्वेंसी वाली तरेश एनर्जी पन वाडते भाहरून एणरी आनि व्यवलेंग जर्वाद ली से एनर्जी कमी होते है पोटो इलेक्रीग इफेक्ट पॉसिबल कराय चाहँ से भाहरून आलेविलिए एनर्जी ही वर्क फंक्शन पिक्सा जासता पाईशे प्रत्यक अच्छ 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 अच् पहले होता सोर्स ओफ लाइट एस सोर्स ओफ लाइट आसा होता कि यह जा मदे आपन फ्रिक्वेंशी ओफ लाइट ओके मजे एनर्जी बेसिकली और इसेकेंड इंटेंशीटी ओफ लाइट इंटेंशीटी कायास थे पन पाऊँ यह दोनी ही गोष्टी आपन अच्जेस इंटेंशीटी मजे सध्यासाथ यह लक्षा आठेवा कि नमबर ओफ फोट ओंस एक्स्पर्मेंट मदे तो सोर्स ओफ लाइट बापर लाइट आमदे आपन लाइट की फ्रिक्वेंस एज्जेस करूशाकत हो लाइट की इंटेंशीटी एज्येस करूशाकत हूँ पन हमन्नम ऑले आफ युवी लाइट पन पास करूँ शक्ते हैं करनां काही मेटल सट या पन स्वाय बाईट है आपने युवी लाइट लगते युवी लाइट लगते हैं बातंके अच्वीराइट हम्हें है अस इक मैटेरियल पाहे जिए युवी लाईगते थे लाइट टाकली आपन एका प्लेट वर या प्लेट ला मनले इमीटर प्लेट या इलेक्ट्रॉन बाहर रेना रहे या इमीटर प्लेट चा जो सर्फेस से यला आपन फोटो सेंसेटिव सर्फेस मुझे जे इलेक्ट्रॉन बाहर रेना रहे तो इलेक्ट्रॉन ला कलेक करना पूर्ण सेटप एव एक्राइटव ग्लास ट्व नज एए पूर्ण सेटप एव पाहर कल लिए पूर्न प्रेशर रिलूस कर दिकने एलेक्ट्रान जमां बाहर एती बग देख यहां खल्चा जर पार्ट बगाल पूर्ण में एक कम्यूटेटर की लाव लिए आता ही कम्यूटेटर की मंजे का एस तो रिया इमिटर ला अनि कलेक्टर ला आपन वेगवगड़ा टाइप चा पोलेरेटी पोटेंश्यल चा कनेक्ट पूरू शकतो विद्ध हेल्प आफ कम् रियबन है डिया वीरियबल मझे जर मीं बारा फेड़ लू ची बैटरी घेतली है तो यह बारा होल चा बैटरी ला मीं 0 पास्नँ 0 ते बारा तसा ही यूज करू शकतर में यह सब में बारा आट ओल्ड युज करता है टाप के ला तर नहीं छेंटर ला टाप के ला तर में 20 रीजन आसा है कि यह में रूंड्डेज बराई करूछ सोगतों नेक्स्ट आपन किती ओल्टेज दिले हैं यह पाहने सटीए इते होल्ट मेटर लावलाई कि आपनि यहां दोगांचा मदे किती होल्टेज अपलाय करते हैं यह होल्टमेटर थुरू भगना रहे तापन जिवा एकादा इलेक्ट्रान कलेक्टर ला रीच होना रहे त्यमा यहां सर्कीट मदे किती करन्ट फ्लो होते है यह मेजर करने गीटर कंड़ियों onda कम्युटेटर म्हीहां किचा और कलेक्टर ला पॉजिट्वय पोटैтесьट्वकालेय ला स्लाम यही होने करनेक्टर सेप्से अपन। कुंतिया मेजर करते आता intensity चेंज कराएचे मांज लक्षा थ्यवाईला संगेतले ले नंबर ओफ फोटॉन्स नंबर ओफ फोटॉन्स बदलाएचे तप लगाँ तो सेकेंड आसना रे नंबर ओफ फोटॉन्स आनि तीसर एक हाल्चा साइडला जे पोटैंशल आपन आपलाय करते आप पोटैंशल डिफरेंस आएक आपन वैरी करना रे तो टोटल आपलाय कड़े एक्स्प्रियेंट मदे इंपूट तीन है जे आपन वन बाइवन देनना रे पहला केस मदे फ्रिक्वेंसी चेंज करू त्या वेला इंटेंसिटी आनि होल्टेज पॉंस्टेंट यहो ना रे तीसरा केस मदे जेमा आपन पोटैंशल डिफरेंस चेंज करना रहो त्यमा इंटेंसिटी आनि फ्रिक्वेंसी यह दूनी गोश्टी चॉंस्टेंट रहो अनि मेजर करना रे पूर्ण एक्स्प्रियेंट मदे पूर्ण एक्स्प्रियेंट मदे आपन फक्त करन मॉनिटर कर करेंट मोनेटर मंजे एलेक्ट्रान बाहर पढ़ लान अंतर कलेक्टर ला जमाहील तो कदी बदलतो है आपन आउट्पूट में पाढ़ना रहा है पूर्ण एक्स्परिमेंटी जो अब्जर्वेशन साहे यह अब्जर्वेशन स्टडी करता ना अपन वेग्वेग्र ग्राफ स्टक्राफ अब्सराइफ स्ट्री होता है अनर करेंच सेला और रेघैंट ज़सरी क्यां क्यर्श करना और कर्या मेंजर लुदी जा चेंडे इन्पूट है अईपूंट फेले डिला का उनीपर्वेशन और अbelsाम तर्वेशन रहें ना है क्रोप्ता अनुक्रवेशन में प् पहिला अफजर्वेशन पाविए शाक्रेंट वर्सेस अब करेंट वर्सेस व्रिक्वेंची के साधी केस गया कि एक मेडल ची प्लेट या मेडल चाप्रेंटमने एलेक्ट्रॉं भाहर रेने सब्सक्राइब two-thre ऐल फोन सा नहीं प्रत्य क्वोट्यॉड लटीलेक्ट्रॉनुम्हा अनि हिते यह फोट्यॉड चैनली यह फोट्यों न यह यह फोट्यॉड पाण थे बहुत्यॉ यह अंधला स्कुलिंय चैनली में आपन फ्रिक्वेंसी बदलना रहे तानी करेंट मोनेटर करना रहे तो पहला केस मदे टेन इलेक्ट्रोन होल्ट थी तो दुसरा केस मदे 20 इलेक्ट्रोन होल्ट इतकी एनर्जी के लिए अथा 20 एलेक्ट्रोन होल्ट जरी के लिए एनर्जी मी तरी माझे नंबर आफ फोटॉन तर हंडेड तो बाहर एनरे एलेक्ट्रोन पन आजुन पन किती अस्तिल हंडेड अस्तिल हां फरक पड़ेल तेमाजे कशा मदे एनर्जी म मांजे महां में 10 हेल स्थी आकती ही अप्राइप्त , युंचे लFrूरे स्थाइथ चाले स्थाँत्स medal स्थाइण स्थाइप्रण ऐसे मांजे 17 सथाइण Speak with कानेटिक अनर्जी यहासे आनि मिनिमुम किते आसना रे जीरो पन नंबर ऑफ एलेक्ट्रॉन ये इमेटर कडना कलेक्टर कडे गता है त्यत्रवाद लिए नहीं है करन नंबर ऑफटॉन दर फिक्स आसती हिल तो नंबर ऑफ एलेक्ट्रान पन काही है रिटक से एसा है कि फ्र anton chi kinetic energy kinetic energy of emitted photoelectron photoelectron depends depends upon energy of incident radiation incident radiation were kinetic energy photoelectron chi depend तर्ण करते हैं बट कि उन्डी पहिए को सबक्ताएं लगांल एक फ्रिक्विंस तीं अधृट नहीं जाया ती 3 तिया केस मादे एक ही इलेक्ट्रों फ्लेट जा भाहरस अनरा ने यह आपन जे मुझता हो कि करंट हाँ फ्रिख्रिक्वेंसी योर्ड डिपेंड नहीं है पन्ते कदी जो परेद अनरी फ्रिक्वेंसी कोंथ हाँ फ्रिक्वेंसी पैक्षा जासता से ल थ्रेशोल्ड पेक्षा तो जर मी एक ग्राफ काड़ाएचा ठर होलाएच आमादे करेंट वर्सेस फ्रिक्वेंसी चा इकड़े आपन करेंट गिवयात इकड़े सम्द फ्रिक्वेंसी गेतली आप करेंट है आण इकड़े फ्रिक्वेंसी गेतली एक थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी आसनार है यह चा आगोधर यह थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी चा आगोधर मी जर करेंट मॉनिटर केला करेंट जर मॉनेटर केला तकरेंट 0 यह करेंट थ्रेशोल परेंद इलेक्ट्रन बाहर सभे हैंके किया आपन थ्रेशोल इत्की दिली तो त्यान अंतर जो करंट आए तो कॉंस्टेंट असना होना तुम्हें फ्रिक्वेंसी किती ही वाडवा करंट मदे कही चेंज यह नार नहीं है मझे करंट अपला है सैचुरेटेड लेवल ला से करंड नंबर ओफ ईलेक्रोंस फ्रिक्स है असो हाज हो सदन्प इंक्रीस आहे अकुटे मिलनारे आपला थ्रिशोल्ड फ्रिक्वेंसी लो तो त्याकी समधे करेंट इस independent current is independent of incident frequency में जो पहिलर रिलेशन अपन पहिलर कि current हा frequency वा डिपेंड नहीं बेसिकली एनर्ज पोटन चा energy वा डिपेंड नहीं है as long as energy is more than work function or frequency of photon is greater than frequency of incident radiation is greater than threshold frequency second variation काई आसना रिपा second case में आपन काई कुरियाद current चा मोनिटरिंग पाऊएद current versus intensity the inner light ची intensity चेंज कुरियाद परत्यच एक्जांपल गिवापन एक इमेटर ची प्लेट है या इमेटर चा प्लेट वार अपन फोटन इंसिनेट कुरियाद यह फोटन टकले समझाए चाओ आता फोटन ची एनर्जी ला आपन नो को चेंज कराएला एनर्जी टेनस टिवाथ पहला केस मदे आपन समझाए दो इंसे फोटन टकले 200 second case मदे आपन समझाए पाश्य फोटन टकले थर्ड केस मदे लेट से 1000 फोटन टकले बरोगर और यह कलेक्टर प्लेट लाओं टकुए देख यह प्लेट मद बाहर इनसे लेट से मिनिमाँ टीन इलेक्ट्रॉन होल्ट इतकी एनर्जी लागते अथा आपन किती देतो है कहाँ इलेक्ट्रॉन होल्ट आणि समझाए पहला केस मदे दो इंसे फोटन इंसिडेंट केले मिजह दसे 2 राकले बाहर पन कती है से 2000 फोट इलेक्ट्रॉन होल्ट से नुग मिखे अचति को मिखेगे में जवड़े दोज़ी इलेक्ट्रों भाई आले तो यह वेलेक्ट्रों गड़े जाती है क्रण्ट ची वैल्यू जर माला बगिटली तो गरंची वैल्यू यह डायरेक्ट्ली प्रपोर्च्णल ए इंटेंसिटिला करंट जुड़े जास्ता भी फोटन वाड़े टो ए टोड़े असन मनेट्रों मेर थे k Tuc scientists मतला some intensity अ इंटेंसीटी तीला मुझे number of photons प्रपोर्च wizard ग्राफ केथा इडियर्स मिस्मित्व है करेंड करण्सेट ला की कीतला श्यूलाओ अने system एक डम स्ट्रेट लाइन एनर जसा अपन इंटेंसिती वाडू ज़ू सा करन्ट पन सर्कृट मतला वाड़ेल सर्कृट मतला करनट पन वाड़ेल पन यहला एक कणडिशन ने परत्तीस कि जी एनर्जी आपन देतो ए भाहरूं कि एनर्जी वर्क फॉंक्षन तेक्षा काया स्ली पाईजे जासत अचा केस मादे current is directly proportional to intensity हापला second variation होता पहला frequency सोबत current कासा वारी होतो second intensity सोबत current कासा वारी होतो पहला केस मादे टा dependents न होता दुसरा केस मादे जशी intensity वाड़े इलता सा सरक्यट मतला current पन वाड़ा आता तीसरा जो आहे थर्ड वालात तो होता करन्ट अ करन्ट वर्सेस पोटेंशल ता आपन्द पोटेंशल बदमद भूग गया था के परते ग्राफ गोनेश्चेज चामाधे वा एक आक्सीसवर किवेथ करन्ड गया और चैसे के पोजिटिव पोटेंशल पन गया सबस्कि miner ऌतल गोट लां हो पिए दूनिद गेत लिए पोटांचिल है राइट साइड जा पोटांचिल लाम है एक्सेलरेटिंग पोटांचिल मनतों है एक्सेलरेटिंग अड़ीन गेटिव साइज ले जाहे ताल र्टार्डवियक है रिटार्डिंग पोटेंशियल आणि इकड़े गेतला आपन करेंट आथा पाँ पर तीस केस गिवे आथा आपन एक इमेटर प्लेटे आपले गड़े आथा आपन दोनी गोश्टी फिक्स करोंदा आपकू एचावर जी लाइट पड़ते यह लाइट मदे सम्धेश लाइट ची एनर्जी दह एलेक्टरॉन होटे अनि सम्दस शंबर फोटॉन बढ़ते अनि यहाला बाहर एन चाटी लागते तीन इलेक्टरा आग्वाराइट आपन एनर्जी चेंज नहीं करना रहे इंटेंसिटी चेंज नहीं करना रहे वर्क फंक्षन तीन इलेक्ट्राण होल्ट है अधा पहली केस जचा मेंदे पोटैंशल जीरो होल्ट है कुन्द या पोटैंशल बद्देर बोलते है जह आपन इथे आपलाए गरते है नहीं थे या बैटरी चेम्ट नीजे पोटैंशल आपना अपलाए गरते है ते पोटैंशल वैरी गरनाचे बोलते हैं संदब है पोटैंशल मी जीरो होल्ट ते इस मेदे पन कहीं इस इतना नीक्तिल अनि कलेक्ट्र काडे जाउन पोस्तिल और यह इलेक्ट्री निगाले इनचलंब फस प्लस टू के ला जैंची काईनेटिक एनर्जी जीरो होती जैंची पूर्णे एनर्जी बाहर इने मदे करच जाली अशे काई इलेक्ट्रों परत पोच्टी लिए थे मजे थोड़ा फार करेंट वाडेल रसा मी पोडेंशल वाडेल रसा थोड़ा फार करेंट वाडेल पन्य इतका 100 फोटन पढ्लन वह जी अंडेड्र एल्यक्ट्रॉन बाहर प辛苦 ले आतामीं पोटेंशल चारओ को दिया को दिया मकाणास कोड्या करेंट ची वाड़लु पाहर में बदलनारस नाहिए करन्ड़ा रसा ऑरेंडेंशल वाड़लु आने बदलनारो है करन आफ य बेनफ् पॉडेंशल वाड़ोावले ऑल ने यह चा मत्र इलेक्टरोण भायर नहीं form agar तो गरंट ची कॉंस्टंट्त बन ही जहरी हापन पॉडेंशल वाड़ो वड़ो eyes कीँदी जरीचारार को वाड़ो ही कॉंस्टंट्त सटर्वीन च वाल्यू कॉंस्टन्ट है क्रूट्वालच हों थोड़ा वला सटी करेंट वाली है कि कायनेटिक एनर्जी जीरो होथी अचिन्मी अनर्जी मिलाला है यह पोल्चले कलेक्टोपीट्वेट जाओ पन समझा इंग केस में आसके यह लहा तो इते पॉजिटिव पोडेंशल न देता वी यह पोडेंशल लिगेटिव गरत गेल। करन सम्दा दहाई उलेक्ट्राण होल्ट तुप यहवड एनर्जी टकली। तीन उलेक्ट्राण बाहर अलसके लागते। कहाई elektron आशे पनेच जैंची कैथे यवड कीषण सेल मैक्सिमुम कीटे असना हरे, सतात, अधा समधमी या होच्छी एक डुंदर एक आदा इलेक्ट्रॉन बाहर पढला जया चेची काईनैकेक एनर्जी पहिलया केस मदे खोती एक इलेक्ट्रॉन हलुक एक इलेक्ट्रॉन हो लेड़से मदे खेवला सब्सक्राइब दोन ओल लावला है तो दोन इवी आसते है आ फॉर्मुला पाइला होता है वर्क दन अपॉन चार्ज मन्जे पोटैंशल आसते है वी इस इक्वल स्टू डव्लीव गाई क्यू अन्हें जे वर्क करता हो आपन ते थे चा काई नेटिक एनर्जी मदेश आता है सब्सक्राइब डोवाला कि में क्यां ओविस एस एलेक्ट्राइब सक्राइब अमिट्री बहुत है करेंब चलप्रण यह रहें बर्भां ना होकाल कर दोड़े ऐ वह दो इसांध ग्यार को इला जाए इलेक्ट्रॉन इमिटर पसना कलेक्टर पसी पोष्ट माझना है मझे इंडारेक्ली सरकीट मदला करंट किती जाला आता जीरो आसा ग्राफ पहला हुआ तो यह असा एक पोटेंशल आहे पा जापन कलेक्टर ला देतो कि जिते मैक्सिमाम काइनेटिक एनरजी वाला इलेक्ट् कलेक्टरल देतो किते मैक्सिमाम काइनेटिक एनरजी वाला इलेक्ट्रॉन पन काई होतास Congressman कुप सिम्पल है, स्टॉपिंग पोटेंशल मझे आसा पोटेंशल जो आपन कलेक्टरला देतो, जीते मैक्सिमाम काइनेटिक एनर्जी वाला इलेक्ट्रोन पन काय होतो, स्टॉप आनि सर्किट मदला करंट काय होंजातो, जीरो आपन टोटल टीनी वेरियेशन चीकलेपा, पहला काय होता, करंट वसेस फ्रिक्वेंशी, करंट फ्रिक्वेंशीरोर इबीपेंड़नस नही है, इगेंट् इंटेनसिटी आणी करन्ट, जर्शे आपन इंटेनसिटी इंक्रेज करूँ, तरजा करन्ट पीआ इंक्रेज होतो। तिसरा होता, जर आपन इंटेनसिटी आणी फ्रिकवेंसी कॉंस्टेंट हैवली, potentia let वह अबद करंट चा कसा रिलेशन थो जीरो पोटेंश्यल आशील तेरी सर्कीट मद ये करंट फ्लो होतो तर्मी पोटेंशल वाडवाद गेलो पॉजिटिव साइड़ला करंट वा कसला ची इफेक्ट नहीं आला करंट करंट साचुरेट हुन दा तो पन मी निगेटिव पोट सब्सक्राइब सेस्थ Wähart पोडेंशी हुआ साथिन ग्राफ पाईब पाईब पाहिला करंट पर्लीजिक्ते लिजेस्थ sommes सब्सक्राइब तीन ग्राफ पाहिलिट काई पाहिल्ट शचिह पॉटेंशेलनाक्राथ वर्ता ग्राफ होता। जैसा मधते आपन अजो लास्ट ग्राफ होता। Curran' scientific potential अपने स्या रिचिख गरे था। या the graph मधते साल के अपने काम कुरूए है। Intensity travailler गरेथ। Intensity चेंज काले है। अने ची छी Energy आहे photon most फिक्स चुर्ए, fixed constant पोटेंशल कोई है। पोटेंशिल्स होगर्ण्ट चे रिलेशिन का रहे हैं पोटेंश्याल्स होगर्ण्ट आपन एक ग्राफ दो स्टैडी के लगवता हिए कि पोटेंश्याल जीरु आस्ताना आपन करेंट होता सरकीट म परे आनी करेंट ची वैल्लू कॉंस्टंट और धामोने साथ आप लेले एक निगेटिव पोटेंशल लागत होते हैं इते एक निगेटिव पोटेंशल लागलें तो आपन स्टॉपिंग पोटेंशल होनला और यह साथी समझा फोटॉन्स होते फाइन पेट पास्षे फोटॉन होते हैं फोटॉन ची एनर्जी होती दहां आता आपन कुंता ग्राफ वक्त है जा केस में इंटेंसिटिए आप लेला बदलाईची मजे फोटन बदल याथा पंद आता संधा मी पाश्य चाहुजी हजर फोटन गेतली 1000 फोटन गेतली एक आज फोटन गेतली तो अब्विचली करेंट काही होना रे वाड करेंट चींज होना रे परेंट चे वैल्यूं बदली आता मी पश्चेचाहूजी कि़ फोटवाद केतले एगाजर पर्ण एनरजी काई गेतले आत्ता पांद दाज केतले आता एनर्जी जर्दा हासिल आपले केसमा दे बाहर इनेसेटी किती लागत हुथी तीन बाहर इनेसेटी तीन लगते है जरीमी फोटन वाड़ो ले तरी सगड़या फोटन ची मैक्सियूम काइनेटिक एनर्जी गाया से साथ अस न रहे अं तेला थामोनेसेटी किती सब्सक्राइब लेडिक नहीं करते पर अगर तो सेकेंड केस में दे पर मला जे पोटेंशिल मिलना रहे टॉपिंग पोटेंशिल सेम वेल्लू चे तासे तो सेंग असला पाईजेग राव लेट से मी फोटन कमी के लिए असा समदा मी फोटन कमी के लिए दोनशेट फोटन पन फोटन जरी कमी जाले तरी एनरजी तेनची तीच से यानि मैकसिम काईटिक एनरजी आजुन पन साते मजे थामोने सथी माला स्टापिंग पोटेंशिल आजुन पन तेस लागना है सेम या केस मदे जशिमी इंटेंसिटी वाड़ा होते आईवन मना आईटू मना काईटू मना आईटू मना ले तरी इंटेंसिटी जशिमी वाड़ा होली और नम्मर उख फोटन वाड़ा उले तरसा सर्कित मतला करेंट वाला बार्टू कोट wydaje नि राटा थे चाहा और मी दोन पोईंट सामो शुकुत पहला चाहिला चाहिला चाहिल्टूं कोटेंशिल अर on intensity si intensity जरी मी बदली तरी stopping potential ची िस आय गयो थे इएन stopping potential सबसर नी किनेसिए और क मनलतरी चाले stopping potential अपन да कानेक अनर्ज लापूज करना सथी आंडि रिलेशन पन kinetic energy सबसक्रेदिन कानेक इनेसिए चीकल e Second kynetik energy ची आंडिन सथ़तो histories of everyday stopping potential लावलो होतो पा साथ होल्ट मैं जे relation काया बनला पाई जे E इंटु Vs कारण यह ला जर इलेक्ट्रोनिक चार्ज ने मल्टिप्लाई केला तरह काइनेटिक एनर्जी मिलना रहे तो वर्ग दन बुरो बर फॉर्मुला काया होता Q इन्टु V वर्ग दन बुरो बदर Q इन्टु Vs साथ होल्ट इलेक्ट्रोन से लावाई चै एनर्जी की दिजाली साथ इलेक्ट्रोन होल्ट जह जातना माला एक बेसिक जन्रल फॉर्मुला मिलन जातो कायनेटिक एनर्जी वर्सेस इन्टु Vs साथ होल्ट्रोन से लेक्ट्रोन से किनेटिक एनर्जी इस इकवल स्टू Vs पॉल्टेज इन्टेंसीटी बदल लीए अधा असा एक ग्राफ भॉग याद कि एक्टेंसीटी व्याद इनर्जी वल्याद दुसरा ग्राफ दूँख the y-axis वर करन गेतला एक्स असेसउर सम्छा आपन वाई वर करन गेतला आपलेज गेतला आता आपन थीन केसेस गीवाया जाचा मेद़ है आपन एनजी भैरी गडाए टीक है फ्रिक्वेंसी चेंज को गया तो नंबर ओफ फोटोन तेज रहा दिक है तम देया केस में फोटोन आया प्ले फाइंडेड फोटोन गेतले आनि एनर्जी आया दाहा इलेक्ट्रोन होई आनि बाहरे नियासटी किती लागत होती लेट से एक्जांपल गया तीन पोटेंशल किती आसल पाइजे रादर थामवाई चासेल तो पोटेंशल पाइजे माइनस साथ माइनस साथ वोट जी हे एक स्टॉपिंग पुडेंशल दाले आता समझा इन केस में फ्रिक्वेंसी चेंज के लिए आनि आता एनर्जी गेतली मी वीस इलेक्ट्रोन होई वीस तो आसमारे माइनस सेवेंटीन वाला पान नम्बोर आफ फोटोन्स अजुन पन 500 चे नम्बोर आफ फोटोन्स सेम असले मुले करण बदल लागा अपला करण तोच रहे करण सेम असले कमजा मी एनर्जी कमी किली 500 इलेक्ट्रोन होल्ट किली बाहरुन एनर्जी आता मैक्सि एनर्जीन कईनेटिक एनर्जी है, सो थाम जोटनेश, म से मालेक्ट्रोन हेनर्जी सेथ today लागना रहे माइनस दो तो Stopping पोटेंशियल लाँनारे-2 वह हूँ पोटेंशिल है थास्नारे-2,ब करतों हमने एक पॉइंट आसा समझाट यह पहले Stopping Potential VS1 VS2 VS3 इंटेंसिटी सेम है यापन केस मरें इंटेंसिटी तीच है इते स्टॉपिंग पॉदेंशिल 3 इस ग्रेटर दैन स्टॉपिंग पॉदेंशिल 2 इस ग्रेटर दैन स्टॉपिंग पॉदेंशिल 1 पैचा और नासर संग्शक्तों कि स्टॉपिंग पॉदेंशिल dropping potential or kinetic energy depends on frequency of incident radiation dropping potential intensity depends frequency frequency दोन ग्राफ अडिशनल पाइले आपन जिते इंटेंशिटी वहरी के लिए energy constant energy fix और सेकेंड केस मेंदे काई केला intensity fix थे लिए और एनर्जी चिंज के लिए energy vary energy vary के लिए stopping potential पन भैरी जाला इन ही केस मेंदे stopping potential different लगला तीन केस गेतले होते हाँ धाई इलेक्ट्रोन गोल्ट विस इलेक्ट्रोन और आणि पाच इलेक्ट्रोन गोल्ट तीनी केस वहरी maximum kinetic energy वहरी stopping potential पन डिफ्रेंट डिफ्रेंट लगला नेक्स्ट पाँ नेक्स्ट आहे आथा या observations पास ना आइंस्टाइन चा फोटोएलेक्ट्रोन गेशन कसा बनता है तो आइंस्टाइन चा इक्वेशन में आपन आपन आत्तापरेंचा फोटो एलेक्ट्रोन इफेक्ट सास कंसेप्ट यूज गो रहा फोर्मूला कसा अला वो देर हेपावे एक मेटल प्लेट गेतले हुते हापन एचा वर जर कि दाहा इलेक्ट्रोन होल इतकी एनर्जी टाकली और हैसा जर वर्क फंक्शन आसेल तीन इलेक्ट्रोन बाहर इने साथी मिनिमम तीन लागा रहा सिर जमां एकादा इलेक्ट्रोन बाहर इने साथी तीन लागते ताहेची मैक्सिममम जी काइनेटिक एनर्जी आसेल तो दहा घेतली तैनी त्ले तीन बाहर इने साथी लागली मजे दहा माइनस तीन पेचा कडे साथ इतकी साथ इलेक्ट्रोन होल इतकी काइनेटिक एनर्जी आसे आसा आइंस्टाइन चा फ रहएल ले ची एनर्जिया आसे ती तची Maximum kinetic energy आसमें maximum maximum kinetic energy आसमे अपन एक्जाम मदें question यह formula और एनर एद मैंसरे बॉक्स कोरूंट ने वह तो यह formula और question यह नर एद maximum नेच्वर question है यह अपिले ले आसा शर्वेल विचार ले जाना आप मैं जहाला वेगवेगळी option है कोंथा कोंथा option में आपले ला question है ते पन पाऊए तो अज़ा energy दर दिले आपले ला अपले ला तो energy आपले ला तीन प्राकारे हा question energy चापऊम मा देऊँशकता तो पहला पाँ energy ची value आपले ला कशी देऊँशकता second आज उन energy ची value कशी देऊँशकता आणि third आपले ला energy ची value कशी देऊँशकता पहला एकतर energy ची value आपले ला direct देती direct value देती आपले ला आसा संक्तिल example पा एकादा photon है जैची energy आहे six electron हो direct value देती आणि ती direct value आपले ला या फर्मूलेत यूज कराए छे second case समझा आपले ला या फोटन ची frequency देती frequency देती frequency देती frequency देती 3 into 10 raise to 14 hertz frequency सा photon है ही value आपले ला energy चा फर्म मदे convert कराए लागी जैसाट आपन कुंता formula आपले ला e is equals to h new आपन ही value काशा ताली होती Joule मदे पूर्ण क्वेस्टन साल करताना आपले ला unit कोंताव आपले लापले electron hold मजे h into new ला माला कशे ने e ने e ने डिवाइड केला e ने ने नाही केला Joule मदे मदे पन जर माला electron hold मदे कराए चासे h into new divided by e आता माला हे बेटला electron hold मदे तो जर तुमाला frequency दिली तो frequency वर्ना तुमाला energy काड़ूंद ज्यावी लागेल आणि ही energy electron hold मदे आली electron hold मदे आली तो आपन इते डाइरेक्ट वुच करूँ सकते तिसरा option ही energy आपलाला काड़ने साथी wavelength देती wavelength दिली wavelength दिली लेटसे wavelength दिली angstrom unit मदे तो जर एक shortcut पाईला होता आपन energy दर काड़ाई चासे ev मदे तो आपन 12000 चार्शेला wavelength ने डिवाइड करतो आणि wavelength कशात आश्की पाई जे angstrom तो जर आपले आला आएक पाट खाली गोंड़ा आपले डिरेक्ट वैल्ल्य day लिवाइड 12000 चार्शेला टाद आखाईचा अटा वर न थी वैल्ल्य काड़ मदे यह लापन तीन पर्सफपुशंट पन्न माला डिरेक्ट वैल्ल्य June वर्क फंक्शनला पन मला फ्रिक्वेनशी दे खकता, ध्रेश्वोल तक हम मला फ्रेश्वोल व्यवलेंग देुसकता तो कोगव्टत अप्शन है इस शौल करना सीफ वर्क फंक्शन चल काडएला ता परत पहिला प्श्विंड ड्यारेक्ट वैल्य श cotton थेश्वलन फ्रेक्वेंसी देवा हैना सेकंड दिलिंत दिलिंत थ्रेश्वल् फ्रेक्वेंसी य थार्वार्डी थे लिए एक्ञामपल फ्रिक्वेंसी देवेश्फसायजीड है परत यह चावर ने अप्लेला वर्क फंक्शन राड़ाव लागे आता इकड़े जसा फॉर्मुले तास वापर आएचा है वक्त न्यू न वापर था एच इन्टू नू नॉट वापर याथ कि जूल मदे ही तेला Eच ने डिवाइड कुरे आत महजे आपन आंसर केशा धाला एलेक्टराण होल्ड मदे तिसरा थ्रेश्वोल फ्रिक्वेंसी न देता थ्रेश्वोल वेलेंग देते थ्रेश्वोल वेलेंग दिला मजे लैमडा नॉट ची वैल्ल्यू देते परत वर्क फ तो अनेर्जि काईणिवाटी निस ये तीन एथ वर्ग फंक्ष्ण काईणिवाटी निस ये त्सद्स कैनेटिक एनर्जी काँडिन शटी पन आप लेला तीन गोश्टी आहे है येजिए कि एक कंबिनेश्टि पुन्त दे लिए असनारे काइनेटिक एनर्जी मदे पहला पार्ट इते पन सेम डारेक्ट वैल्यू देतिल संगर पहला ओप्षन डारेक्ट वैल्यू देतिल मैक्सिमम काइनेटिक है इलेक्टरन पाइए लेक्टरौन, असा संगरेड है क्यों हां, तेकेंड बाहर आलेला, इलेक्टरौन ची, Maximum velocity संगरे, बाहर आलेला, इलेक्टरौन ची, Maximum velocity संगरे, तया साटी काय कराया चेल, काइनेटिक एनरजी जिए, पुनत्य आपन पार्टीकल चेल, फॉर्मुला Gynetic Energy Max काड़ायोचा सीर तो थी Max आ जासीर तो परत ही Value काशा मद जूल मद जूल मद जै पहला Electron Hold करने छेड़ा परत Divide काशा ने करा महलागी E ने तो जी वाल्यू जूल मदे आए तो अजर इलेक्ट्रोन होल्ट मदे कराए चासे तो परत हाफ M V स्क्वेर तो आपन E ने डिवाइड के ला ता आंसर कशा मदे इलेक्ट्रोन होल्ट आणि तीसरा लास्ट ऑप्षन तो अजर आप लेला स्टॉपिंग बोडेंशल दिला स्क्वेर टॉपिंग बोडेंशल डिला इस ओपी केसे मजजे एक्गजामपल पा जर अपलेला स्टॉपिंग बोडेंशल दिला तीन होल्ट आहे काइनेटिक एनर्जी काडता न सरण सरल ताक्षे टउपिंग ब्योडेंशल ऑफ याई लेट्सरा आई कारा येंरक्शा करा स ट्रौपिंग पोटैंशल वरना आपन कैसे काड़ो शकतो काड़ो शकतो काड़ो अपर veilust फ erfolg फॉक्षेन चीकल्कुलेट निंध दिली लेवलेंग्ट वर नपन आपन यह मेली दिला फॉक्षिह पेजी चीकल्कुलेट चेहिक आ लागना नहीं आंस्टाइन चीच Scorpion वारिशन माझे तो अनि मैक्सिम्मग्वेस्टन जाहे था नवपे किस कई तरी कंडिशन असंदर है और है थे क्वेस्टन पने पूरे ते सॉल करता ना बहुग है था पन काय का फॉल्व कर रहे शेगा है अथा है अथे हैं अज उन एक दोन ग्राफ है पा दोन ग्राफ कॉमन अब फोटो एलेक्ट्रॉन वर्सस फ्रिक्वेंशी देगा आधा आइंस्टाइन चाथर मीट्वेशन भगी इतलाँ E is equal to work function आले ली energy is equal to work function plus kinetic energy वोगी मला किनेटिक energy equals to लिहाया चाथर मीका सलीग energy minus work function मला graph करादाए चाहि कानेटिक energy versus frequency नियू द्यावाए एनर्जी नो कर बला में एनर्जी ज़ागी फॉर्मुला ठेवल यह इंटू न्यू माइनस फाइल आता हे एक्वेशन दरपाल यह एक्वेशन लापन स्ट्रेट लाइन सरका एक्वेशन सरका बनुशक्त है काइनेटिक एंडर्जी वाय एक्सिस वरेट आकना रहे फ्रिक्वेंसी जर एक्स वरेट आकना रहे तो ही जी वैल्यू आहे मदली ही वैल्यू आहे स्लोप ची और ही वैल्यू आहे इंट्रसेप्ट ची तो नेचर ग्रा ग्राफ चा नेचर यहना रे स्ट्रेट लाइन ग्राफ गेत ला में खाली पने एक्स्टेंड गुरुआ है ओके आता य एक्स एक्सिस वर आसना रे काइनेटिक एनरजी एक्स एक्सिस वर आसना रे अधि यहां ग्राफ स लोप आसना रे माजी HA याल आसना रे आनि यहला Y इंट्रेप्प पने जोकी निगेटिव एे ग्राफ स जर मारा नेचर प्लाट कराइचा जालों । ग्राफ नी आसा प्लाट कराइचा यहां अध़ी नेचर आले पाईचा आनि यहां कुट करेल कोटे अग्राफ कट करें y-axis ला आणि ही जी वैल्यू है जी वैल्यू आए कि वैल्यू इंट्रसेप्ची वैल्यू है आपन वर्क फंक्शन मांतु वर्क फंक्शन ग्राफ मत अनि यह ग्राफ सा जो स्लोप है यह ग्राफ सा जो स्लोप है यह यह एम' ची वैल्यू यह ग्राफ सा जो स्लोप है यह吧 H यह ताथीटा ची वैल्यू बनकाई है H, यह वर्क फंक्शन है इज वैल्यू आसनार है जी ची टे काईनेटिक एनर्जी स्टार्ट पर्व सत वाहरए काइनेटिक एनर्जी जीरो है काइनेटिक एनर्जी जीरो माझे आशी फ्रिक्वेंसी जीते काइनेटिक एनर्जी जीरो है त्या फ्रिक्वेंसी ला मी थ्रेशोल्ड मनला पाई तो कुंदा-कुंदा गोश्टे आले पाँ या या इंट्रसेप्ट ची वाल्यू वर्क याल– अनि ग्राफ द नेचर काया है श्टेट लेंग अब पहला होता है। जो स्नेटिक एंडर्जी वर्स्टी फ्रिक्वेंसी वीचारला। सम्द अपने ला second version वीचारला है चामारे। तो मंझे रॉपिंग पोटेंशल वर्स्टी स्प्रिक्वेंसी। the stopping potential versus frequency परत इंन्चेन्स जो खटो आली लिए он तो किनेटिक अनेर्जी साली the stopping potential असना किनेटिक मदे किनेटिक इपटास्री पहलेak ी मैनेस वर्ठ फंक्षान के जाएंनेटिक अन्सवन फंक्षान again वर्सेस फ्रिक्वेंसी तो फक्त वी एच हावा है तो ए ला खाली गोंगा तो मझेहाँ ला H by E into new minus pi by E तो ग्राफ चा नेचर more or less सेमा चे ग्राफ जर प्लोट के ला तो ग्राफ अजुनपन स्टेट लाइने चे नेचर जर बगीतला तर हे नेचर आजुनपन स्टेट लाइने चे लाइने चे लाइने चे लाइने चे लाइने को गया था आप या ग्राफ सा दर स्लोप विचाराल या ग्राफ सा दर स्लोप है तो इदर दर कंपेर कराल y is equal to mx plus c soar हाँ y है m है x है और हाँ c है जो ग्राफ कार दा है frequency versus stopping potential versus frequency हाज जो पार्ट है आप आप आए तो इंट्रसेप्ट है यह ची वैलू है 5 by 5 by या ग्राफ सा स्लोप है h by h by and he value परत एक दा special frequencies और ही frequency चक्सेश वाज रोगा कथी कथी काय करता है तो यह चाह मद आजू नेका करें कोटे दर खाल चाह साइडला करें अता है दोन मेटल है आ है लेट से मेटल A आने हां आ है मेटल B अता प्रश्णा हां विचारता कि कोंत्या मेटल चा वर्क फंक्शन जासते है मेटल A चे का मेटल B चे तो दूनीट का नावर न सांगु शकता है B साथी threshold frequency जासते है तो B च वर्क फंक्शन ए A चा वर्क फंक्शन पेक्शा जासते है अना हाँ सेम पार्ट इकडे पन विचारू शकता दीके लिए तो इकडे घेतला आपन एकडे दोन केस पेटला कि हान मेटल A आए है अनि हान मेटल B लिए और क्लेरम ली करता हो कि सेकंड केस मदे वर्क फंक्शन ची वैलिव जासते है यह सेकंड केस मäre excel Так पहर क्वंक्शन पार्म प्र मेटल B is greater than wealth function for mr. 93 सेएड़ल न है जै सबस्क्राइब कोद्कर एक्षा फ्रिक् Fr. वर्षेस सबस्क्राइबॉट सबस्क्राइब एपिक्षा सबस्क्राइबॉर्व्थ आ? ना की 3 लोग facto आफ ग्राफ एक्चता में और शेले लोंगे करा इक कर णे पर आफ गारी कौना वंद है sports vector जो राइट साइड ला है किते वर्क फंक्शन जासते है यह पिक्षा है अधा यह क्वेस्टन से जे कॉमनली यूज विचार ले जाता है तो कुम्हें से कुन्ता ही सीविटी चे पीवाई की उस गया पास ते साहा वर्षा मतले तो आइंस्टाइन से जे एक्वेशन है एज एक्वेल्स टू वर्क फंक्शन प्लस काइनेटिक एनर्जी यह दोन केसेश दिला जाता है यह दोन केसेश ला सॉल करूं अपले रिक्वाइड आंसर काड़ता है तो साहा क्वेश्चन पार अधा चोवीस ला विचार ले फोटो एलेक्ट्रिक सर्फेस इस इल्लुमिने होड़ णा चो फिउल्स म्याद डार gest reports लेक्रीट ळाट्र बाःटंसर केस्फेस म्याद के उसकेंड केस्पाइल थी और जाट्र प्रली ससुआ होथी एनर्जी उससलिपाइल्टाः लामडा भाई थो विप्या मेंगी चिए फिप्पलिंग सा हुट्पिंगें सिक्ट्रिक तक सल invariant इनेर्जी भाइर पाठना रेका सर्फेस्स थड़े रिलेस्स की जिंता हैं sphc कीज में कानेटिक एनरझी हाई कयूंदी दूसरा केश में कानेटिक climate अनर्जास के लाए आपन हाला hc by lambda इते हाला 5 इते हाला ke1 एला चेंज कुरतो 2 ला डाकतो वर्ती 2 hc by lambda is equal to 5 plus ke2 ला काई लूँ शक्तो नी 4 ke1 4 ke1 आथा दोनी equation मने जर पाल ता अपले ला पुडे विचाले what is the work function of the surface work function काया है दोनी equation ला solve value काशा ची विचाले 5 अपन 5 चाहे चाम मने आंसर कशा माधे आंसर हाए है तो hc by lambda माधे माझे आपले ला कुंती टम नको है तो आपले ला ही वाली टम नको है k1 नको है दोनी है चातना k1 नो कोई आणसर पाई जे 5 चाहो अशा केस माधे आपन k1 ला eliminate कराया चाहे अने eliminate कासा करना इते 4 ke1 है इते k1 है यह काम करतो सगी गड़ी 4-4 टकतो इते 4 टकला इते 4 टकला इते 4 टकला इते 4 टकला मैंजे हे equation काय मनला 4 hc by lambda is equal to 4 pi plus 4 ke1 थार मी 4 ke1 बरो equate केला तो हासा इनका 4 ke1 is equal to 4 hc by lambda minus 4 pi अने यह थे आला 4 ke1 equals to 2 hc by lambda minus 1 तेला माना equation 1 तेला माना equation 2 दोगान कड़े पन lhs सेम है lhs इते पन आनी इते पन सेम है तो दोगान चा आरेचस जर में equate केले तो पहले चा रेचस अली 4 hc by lambda minus 4 5 is equal to 2 hc by lambda minus 5 अब 4 5 ला अपन पलिवेड़ेटा कोयात मांजे हा जाला 3 5 minus 1 अने 2 hc by lambda जर रिकडे आला तो चार hc by lambda माना 2 hc by lambda minus जला जर जर अने 2 hc by lambda इस इक्वलस्टू 3 5 अनि 5 इस इक्वलस्टू बिटला माला 2 hc by 3 lambda अंज आंसर का यहला होगा ओप्षिन नंबर किस रहा हुआ क्वेस्टन हा का से लेख केला है पाँ आशास टाइप चे क्वेस्टन कॉमनली विचार लेगेले जाचात आइंस्टाइन चा किती केस बनवाई चार दोन। जाचा माधे कॉमन पार्ट का याट गाई चार दिले लास तो रिलेशन तो जाचा काईनेटिक याटिक रहा हुआ है जी तम वीकार ली है तो ठेवाये ठेवाता अंचा अचार आप्षन माधे काई दिले जो निगुन जए जए पाई जए जए वीचार ले दोनी गोष्टी एक में कांसो बस प्स्वालों फाइनल आंसर ही तरस इसे केंड व्यकुक्ष्ण पॉन वेन अ सर्टन मेटालिक सर्फेस इस इल्यूमिनेटेड वित अ मुनोख्रोमेटिक लाइट ऑफ वेवलेंग लामड़ा केस वन बद्दल का संगीतले होगर अपन चोविसास क्रेश्चन केस वन मदे वेवलेंग कीदे दिले लामड़ा स्पर्पिंग पोडेश्चल मदे ओर वी नौ आ आता वन सेम सर्फेस संगीतले तेम सर्फेस वेल्फ फंक्षन तेचए पहला केस मदे जे वर्फ फंक्षन आए लेट सेफाइट केस तू मदे पन वर्फ फंक्षन काये पायाचएट सेकेंड केस मादे जी वेवलेंग्ट वापरली एती किती है तीन लामडा नी स्टॉपिंग पोटेंशल किती है सेकेंड केस मादे वी नॉट तो पटकंदोन एक्वेशन बनूंगी है एनरजी इस एक्वेशन प्लस काइनेटिक एनरजी जा फॉर्मूला आला है C बाइला व्रक फॉर्मूला वन व्रक फॉंक्शन सेम आचे काइनेटिक एनरजी आली स्टॉपिंग पोटेंशल चा फॉर्म मादे E इन्टू Vs1 ब्राबर स्टेकेंड केस मादे पान एक्वेशन तेच E is equal to 5 प्लस काइनेटिक एनरजी करेक्ट एनरजी चेक्वेशन आलो है C by lambda 2 वर्क फॉंक्शन तेच है सेम वक्त काइनेटिक एनरजी घेताना आता E into Vs2 गया वालागा आता Vs टाकोया तानी विचार ले काए Threshold wavelength विचार देखोगों क्वेशन मदे विचार लेए Threshold wavelength विचार देखोगों अला दोन केस्ट टाक है पहले केस्ट काई होती है hc अपान लाबडा वनची वैल्लु काई लाबडा वर्क फंक्शन अला 5 e इन्टो श्रापिंग पोटेंशिल केती है 4v0 पर अला में आसलियो 4 ev0 स्काविंग पोडेंशिल पोर वी नॉट है न थेकंड केश गतनी थे है एंची आपाउं वेवलेंद केती है थीन लेंबड़ा वहीत यह दे आला थीन लेंबड़ा इस इक्विलस तू वर्क फ़ंक्शन फ़ाई त्वाई पोडेंशिल वी नॉट मैंजे यहाला मीनितों सो एक्वेट कारेची ही ते 4 है चो में यह काम करतों ही ते सभी कड़े 4 टाकों दोटों चार चार आणि ही ते पन चार अहे एक्वेशन काया मनला 4 hc by 3 lambda is equals to 4 5 plus 4 ev0 आणि हातर होतास अल्ड़ेडी hc by lambda 5 plus 4 ev0 पहिला दूसरा आता काय सांगीतलो होता जे से में चले एक्वेट कराएचे जे नोकों आपलेला चले एक्वेट कराएचे तो नोकों काय होता आपलेला ev0 4 ev0 बरो वरदर एक्वेट केला तो काय आला hc by lambda minus 5 is equals to 4 ev0 आणि थे आला 4 hc by 3 lambda minus 4 5 is equals to 4 ev0 अजो पूर्णा पार्ट आपन सॉल केलेला आहेच पहली केस नहीं दूसरी केस आता हैना एक्वेट को गयाता तो यहला equation 1 ला या 1 ला अनि या 2 ला दोनी equation लाजर मी right hand side भगीचे लेफ्ट लेफ्टन काय आला hc by lambda minus 5 is equals to 4 hc by 3 lambda minus 4 5 4 5 लेक्वेट आन। माइनस कारा इकड़े plus will तो माझे इकड़े 3 phi आला अनि 4 hc 4 hc by 3 lambda minus hc by lambda इदे जर्मी 3 3 टाकला अली 3 आनि वर्थी 3 टाकला तरहा वनला hc by 3 lambda अनि इकड़े आला 3 phi माझे हाँ बनला 5 is equals to hc by 9 lambda आनि वर्थ फंक्षन दा फॉर्मूला जर आठवा दासेल तो वर्थ फंक्षन दा फॉर्मूला होता hc by lambda 0 तो हाला hc by 9 lambda वैचा मदे hc आनि hc कैंसल जला माझे lambda 0 काय यला 9 lambda तो दरवर्ष आशीक वेश्टेन यहता थाइस जिते आपन ईंस्टाइं चा मेन इकवेशन चे मेन इकवेशन चा डोन केसेश गेतों और दोन केसेस पे कि जह आणसर मदे नहीं यह तला परत परत करते आप अधा परें दोन पाई ले अजुन पन पोड़े आयत पाँ हाँ क्वेश्चन है दोनादर चोवीस ला ले ला साहा क्वेश्चन सांग इतला है खाँ अस्फ्रेंटर पोड्रा प्रिक्प्टте Tao अग लेडिग को टक्य लेकर समय इंस*** ध्साद रिवर्वेश्चन साहत क्यर और प्रिक्वेंटर treatन मा Dennis इपंद टोन्या क्या थीडिग क्यां लेट जोन टाई अन्या खाँनीड आपकाँ स्थिटीलなので स्थिटील आल्यली नॉटील स्थिटीनल बिली χ वर्क फंक्शन-चनल स्थुटी आल्यली 2- एकनेटीट विचकत व्यक्रेपक सिंटील स्क्वेर्ट अशे वैल्दी वी दी अधा दर मीया वैल्डी ला माइनस के ला हिकलें तो 2H- minus h- is equals to half m v max square दोगांता difference गेतला तो h- वाला half m v max square वाला v max square जर काड़ायता से तूला बर्ती गेतो 2H- by m अने जर v max काड़ायता से स्क्वेर रूट अपन दे तो वाला 2H- by m तो आला अपला final answer v is equals to 2H- under root of 2H- by m मैंज option पाई जी D वाला D option उर्चा काई दिला पाई for a surface illuminated with frequency new the stopping potential required for the emitted photon is V0 if the incident frequency is new by 2 then the stopping potential is V0 by 4 आता केसे दिला पादू पर दोन केसे ताको पटतां पहली केस काई आलेली frequency new work function F5 plus stopping potential दिले तो दाला मी E into Vs मंझे V0 सरके लिए फक्त मी फार्मुली आला E is equal to 5 plus k ला split करूं दिले एनर्जी ला लिले E is equal to H- हनी k ला लिले E into V0 second case केसे बनेल पास second second case मादे फ्रिक्वेंसी आहे new by 2 H into new by 2 मेटल सर्फेस तो चे सो वर्क फंक्शन तेज रही आता stopping potential V0 by 4 है पहला केस मादे V0 होता second case मादे V0 by 4 है आता तुम्ही पाहल तो वीचार ले फ्रिक्वेंसी फ्रिक्वेंसी विचार लेता काड़ाओ काई लागे वर्क फंक्शन अन्य आंसर मादे पाहल तर stopping potential कुटेस नहीं है एक्वेट कुनला कराई से stopping potential ला इते E V0 है इते 4 है चार ने नो कोया है इते पन E V0 बरुबर एक्वेट करोया है आला ह्नु माइनस ह्नु माइनस 5 अन इते आला है एक्वेशन 1 मानो E इन्तु V0 इक्वेल्स तु 2 ह्नु माइनस 4 5 दोगांची जर में LHS एक्वेट के लिए सो फ्रॉम 1 एंट तु माला काई मेरे है ह्नु माइनस 5 इस इक्वेल्स तु 2 ह्नु माइनस 4 5 4 5 ला LHS ला ला तो 4 5 माइनस 5 3 5 बन्दा ह्नु राइट ला ला तो 2 ह्नु माइनस ह्नु ह्नु बन्दा तो 5 बरोबर फॉर्मुला आला h new by 3 और वर्क फॉंक्षन चा फॉर्मुला आमाहिती है आप्लेला h into new 0 तो h ला h गांसर जाला और वर्क फॉंक्षन मन्न थ्रेश्रोल फ्रिक्वेंस चे भाल जाली new by 3 तो थ्रेश्रोल फ्रिक्वेंस या है new by 3 जे ओप्षन करेक्ट असला पाई जोपा न्यू बाई 3 याट इस बी बी पर तीटे दोन केसे सुत्या सेकेंड फॉर्चा पाऊंगा फोटो सेंसेटिव मेटालिक सर्फेस हाज वर्क फॉंक्षन 5 इफ फोटन फेनर्जी 3 5 पॉल्स सर्फेस एलेक्टरन कंसा उट विता मैक्सीमम वेलोसिटी कि वेलोसिटी आहा सामित है फन जेवाँ वैं जुपाई इस इंक्रेश तो 95 आता नेर्जी नुफा जाली तो आता वेलोसिटिव वीचाली आता काड़ा चे काई इनेटिक एनेटिक एनेटिक एनेटी केस आशटी व्याला हुए लाँ, सेकंड केस पाह गाय देली, आले ली नर्जी now 5, so 9 5 is equals to 5 plus second case मदली किनेटिक एतुन दर मी किनेटिक एनर्जी वन काद्दी, 3 5 minus 5 अबनला 2 5 and एतना दर किनेटिक energy 리 the theme 95 minus five that is eight five highly kinetic energy and it Dushri so under the ratio get law K2 by K1 by 8 5 by 25 Yann if I cancel the 8 by 2 4 and the kinetic energy the ratio the half m v 2 square upon half m v 1 square it is equals to four half half यम यम एकंसल दाला तो V2 बाई V1 आला स्क्वेर रूट आप 4 दाट इस 2 दो निकड़े स्क्वेर रूट घेतला वाजे V2 बरबर का याला 2 V1 जे 2 इंटू V1 ची वाल्यू केती होती 6 इंटू 10 देश्टू 6 जा बनला 12 इंटू 10 देश्टू 6 मीटर पर सेकंड पर तेचे आइंस्टाइन चे इकवेशन होता यह जात्मा दोन केसे बनोले जे विचारले ते ठेवला फक्ट बनोला तो 12 इंटू 10 देश्टू 6 के इंटू flies मीटर पर तो इंटू आ स्चेवेशन का पर तो इंटू यह ज हfar़ें देश्तू इंटू आदू पर तो ऑपर तेचे इंटू बनोला विटिएंटू एंटस्टू खर लाटटू ठाइंटू इंटू इंस्टू अаемсяं ऐ स् वे दिए लेस्टू Вलाश्यू एं म अंसर मादे आहेत फोटो इलेक्ट्रों चा वेलोसिटी वीवन अनी वीटू एनरजी दिलिए फ्रिक्वेंसी चा अटम्स मरें तो दोन केस बनो तो फ़िली केस एच इन्टू न गेता आता एन गेता चानी एन वन दिलिए वर्क फंक्शन है 5 किऐआप कीनैसी कर आठा चा वी एन घॡ्या घॡ्य रे अनी एन रहाना रहे आनीWर्क फंक्शन कोड़े नहीं चा मदे वल्क फंक्शन चा माधे वर्क फंक्शन घ औसना आख ले वर्क फॉंक्षन बरोबर एक्वेट करतो तो पहला अतना वर्क फॉंक्षन बरोबर काया आलो H in T 2 N 1 minus half m V1 square लामद एक्वेशिन 1 आन्न इतना वर्क फॉंक्षन बरोबर काया आलो H into N 2 minus half m V2 square तो इसे 2nd 1 अनन तो रहना LHS same as RHS ला एकवाट करतो H N1 minus H N1 minus half M V1 square equals to H N2 minus half M V2 square N1 N2 एका बाजू लागी हुआ अप्शन मदे सगी कड़े पालते N1 minus N2 है तो यला इकड़े है तो हावनला H into N1 minus H into N2 is equals to और राइट लेफ्ट वाला पार्ट पलिकड़े ज़ान पॉसितिव हुए तो हाफ M V1 square minus half M V2 square कॉमन निगेल H रहिला काए N1 minus N2 इते कॉमन वाला हाफ M रहिला काए V1 square minus V2 square अप्शन मदे आपलेला हावा है V1 square minus V2 square तो 2 ला अबर रटाकतो 2 into H N1 minus N2 upon M is equals to V1 square minus V2 square अप्शन दर बगाल 4 पाईके एका साइडला पाईए 2H upon M N1 minus N2 अद दुसरा साइडला पाईजे V1 square minus V2 square आप्शन कोंता परोबर पाईजे V1 square minus V2 square 2 into H N1 minus N2 upon M तो एका ही questions होते जीते आपन Einstein चे equation कसा use कराईजे दोन cases दिला ता कसा solve कराईजे आशे भेगभेगडे question पाईजे पाईजे पुडे काही जे आत्ता परिन आपन photon चे थेरी पाईले particle थेरी आणि जूनी wave थेरी होती ते आतले महतवा चे काई की points होते पक्त ते points आपन discuss करना रहे कि differentiating points कोन्ते आये summary of observation मतले key points तो एका साइडला आपन wave थेरी डाकोयाँ wave थेरी चा मन्नय प्रमाने काया होतो तो wave थेरी आनि second side डाकोयाँ आपन photon photon theory पहला point पा वेव थेरी चा मन्नय प्रमाने जर फोटो एलेक्ट्रोन ला भाहर काड़ाचा सिल्फ तो खुब ब्राइड लाइड पाईज ब्राइड लाइड मन्जे more intensity light is required bright light is required to eject to eject or to give photo current, to eject photo electron electron बाहर रेना साथी bright light बाहर ब्राइड ब्राइड बट फोटोन थेरी काया संग्ते single photon दर्यासे single photon दर्यासे sufficient energy सा तरी तो आपलेला काया दियू शक्तो photo current अजोन वेव थेरी काया संग्ते पाँ वेव थेरी आसा मन्ते राइड इंटेंसिटी higher intensity घुट में इंटेंसिटी ताइड इंटेंसिटी ताइड पाँ काया सुट में electrons electrons emitted emitted with higher energy with higher energy अपनास आफजर नहीं केलो तेरी मदे नहीं का अपनास आफजर केलो कि higher intensity means higher number of photon intensity जास्त मन्जे number of photon जास्त intensity जास्त मन्जे number of photon जास्त energy is same energy is independent on intensity वेवतिरी तसे सांगतना होगे next वेवतिरी आजुना हापने पॉइंट सांगते है low frequency lights there are same low frequency light जर्या से ये पन electrons emit करते बट यहला वेड लागतो मन्जे it takes time it takes time अपन हे पाई ला होता वेवतिरी चामने प्रमने आज है कि या मेटल मद्दा तरी elektron ला भाहरी ने साथी समज़ा तीन electron होड लागते तरी वेवतिरी मन्दे तुम्हीं दोन electron होड जरी ठकले तरी electron बाहरे तो हो वक्त हे ये ने साथी जास्त अवे लागतो आसा इलेक्ट्रोन चुईमिशन इस इन्स्टंटेंएस. अन्हीन इलेक्ट्रोन ला बाहँ रहना साथ एनर्जी कीति लागते वर्क फॉंक्शन पेक्षा जासता के वहां एक्वल जासता टाइम वगरा द्यून इलेक्ट्राण बाहे रहे तो आसा कहीं आपन अब्ज़र के लिए नहीं है एक्सप्राइब तो है काई आशे पॉइंट्स होते जे वेव थेरीला और फोटोन थेरीला डिफ्रेंशेट करता बाकी चे सब्सक्राइब पॉइंट्स कॉमन महत्वा चे काई पॉइंट्स होते जेनों डाउन के लिए आपन तो नेक्स्टेप हां फोटोसेल अगेन फोटोसेल हाँ एक सिमिलर फोटोएलेक्ट्रिक एफेक्ट आचा है अप्लिकेशन है बेसिकली बाराश्टिकानी फोट फोटोसेल लाइट एनरजी ला नएच्यली एलेक्ट्रिकल एनरजी में करते है वह थो करतों यहाँ आप्लिकेशन हाई धार अदी सेट अप होग सब्सक्राइए थैस warfare पर अनीक हे knew game technologies सर्फेस गेतला है जो पूर्ण लाइट पढ़ना अंतर सेमिसिलेंड्रिकल आसला में सगले इलेक्ट्रॉन बाहर पढ़ले याँ कलेक्टर कड़े चेती अन्य हाँ कलेक्टर आस तो वायर चा फॉर्म वायर लूप कलेक्टर अगें वेरियाबल होल्टेज सोर्स लावले अन्य एलेक्ट्रॉन अलेंदर करेंट मेजर करने सटी माइक्र आसे यह काई खास है चामद नहीं है फक्त है चेज अप्लिकेशन से जीते यह ना वापर लेजाता है तो सकी स्ट्रेट लाइज अन्-अफ करने सटी छिए लाइट छिछ अन्-अकरेज अउफ कराए्च अटोमेटिक यहाँ तो काउंटिंग मशिन अधे पन वापर लजाता हूंटिंग मशिन मौल मदे वगेरा कुटे फंक्शन असेल तर किती लोग पास जली है चेक करने सटे आपन पोटोसिल वापरुशक्त है काई होता बेसिकली जो आज लॉंग एज लाइट चाल लिये बराबर तो इलेक्ट्रॉन एच अतना इमिट हून कलेक्टर ला पोस्ती पन समझा आपन यह लाइट चा पात मदे फ्युन थाम लोत समझ अ मधे फ्युन थाम लोत तर काह सेले लाइट पडत नहीं आता इमिटर बर लाइट नहीं पढ़ी थे इलेक्ट्रॉन नहीं है ना मजे करने काह चाला जीरो कांटिंग मदे कसा करना किती वेला अपन इतना पास जले काईदा गरता तरफ इंस्टन्स जरण करता चत ब छतर भ्याव् हमस चरोडलो सो सरकीट मतला करेंट लगल करने पूरिडील फंख्शनल की चे थे वाप्पनाब्स चेट पूरिशनत करेंग। आते वोड़ा इंपोर्टन नाहिए वड़ माहित असला पाएज़। तो नेक्स्ट इस मैटर वेव। हाएक सेकेंड मोस्ट इंपोर्टन पाट है फोटोएलेक्ट्रिक इफेक्ट नांता ड्यूल नेचर मादे। मैटर वेव। काया असता बहा मैटर वेव। का डीब्रोई चा मन्ने प्रमाने नेचर मदे सिमेट्री आसते। मजे जर रेडियेशनला ड्यूल नेचर आसे। मैटर वेव। असला पाएज़। इवरी सेंटेंस आंगित लेला तो पाएवरी मुविंग पाटिकल अस वेव अस वेव कुंताधां मास अगेतला मास एक मास लहाँ वेलौसी Yin जसा मास पूड़े जड मास सोबत आपले ये एक वेव दाएजिँ मास देर पुडे जाता सिัल मास सोबत अपलेले मागे वेव आए आस वेव असोसेटएड मने तो रेचा एक वेव दिस है असा कंसेप्ट सांगीता बिसिके लिए तेनी दोन फार्मूली उसके लिए होते है ए इस इक्वल्स टुए लामडा पोटन चे एनर्जी है अनि लाइट चा एनर्जी चा पन फार्मूला होता आइंस्टैन चा एमसी स्क्वेर तो गान्ना जा रिक्वेट केल तो C लासी कैंसल उन्दा दो मंजे H by लामडा इस इक्वल्स टु एम इन्टु C आला मंजे लामडा बरोबर फॉर्मूला बन्ला H by P प्रबर आणि हा एक असा फॉर्मूला होता पाल लामडा इस इक्वल्स टु H by P पर दितली दो मिं लामडा इस इक्वल्स टु H by P या फ प्रटिकल सो मुमेंटम पीज़ टैंसफोर्म वोमेंटम जयके कोना ला है वक्त पार्टिकल लगें तो मोमेंटम आसते पार्टिकलल ला आनि व्हेवलेंग कसते भेवला जाचा माझे आपले लाओ सिंगल फॉर्मुला यृजाचा माझे आपले लाओ particle ने चर पन हूं भगाले मिन तो आनी wave ने चर पन भगाले मिन तो पाट एकजाम माझे आपले लाओ फॉर्म्स भी चारतन तो पहला तरा था पना बेसिक पहला lambda is equals to H by P हाधा सेकेंड माला जर मोमेंटम नो को आसल वेलोसीटी डाकाई चासल का मोमेंटम ला मी मास इंटू वेलोसीटी लिउशक्तों करेंट पहला लैमड़ा बरो एजबाएपी दूसरा हपाईपी कि युवा हच अपन यम्वी वेलोसितीनों खोल्माला काइनेटीस एफिए ital Fish काइनेटीस एफिख जो सकता हाँ कि मुोमेन्टम ला काइनेट्टिक एन्धी ट्क शली तो आप typing Joo यम आला किनेटिक एनर्जी जाला मैंजे मी P स्क्वेर बरोबर आसा ही लूँशक्तो 2m कैनेटिक एनर्जी ला दाकुयाद ek कैनेटिक एनर्जी साथी तो P चाजा आगे में आसा लूँशक्तो अंडर रूट ऑफ 2m ek मैंजे एक नेक्स्ट फॉर्म आसा पन जाला h अपॉन अंडर रूट 2m ek कैनेटिक एनर्जी पार्टिकल ची देना साथी आगांसेप्पन वापड़त अजे दोन प्लेट है एक पॉजिटिव आने एक नेगेटिव एक चार्ज एक क्यूब बराबर आंतला वी चा पोटेंशल डिफरेंस मते आपन एक्सलेरेट के ला बरा अंत्यासा फॉर्म होता क्यू इन्टु वी वी मंजे पोटेंशल डिफरेंस तो मिया काईनेटिक एनर्जी ला रिप्लेस्पन करूशक्तो अनि आजुनेक वर्जन काई मेर्टतो है चा एच अच अपॉन अंडर रूट एके चा जगी 2m q into v हा वी मंजे स्पीड होता का है आनि हा वी मंजे पोटेंशल है आथा हे जी सिक्वेंस है की सिक्वेंस पूर्ण लक्षा ठीवाई चे कारण कोंत्या फॉर्मुले आमदे कदी हे लागेल कदी स्पीड सा फॉर्म लागेल कदी काईनेटिक एनर्जी आथा सगयात जास्त जी क्वेश्चन पित्यावक शेडिलेख अनेटिक रस फॉर्मूले पहां पन्ह rasp ऑं सेठीक कड़ाया लागेलो फॉरी मक्षा पॉल में टकली पटेंशराज़ को निटकला औक नहीं पोटेंशल हेदीक बन्वेंसल सोल के लियूरन आए जारूस क्या तो 12.28 .27 आपान अंडर root of V यह आणसर हे था एंस्टोम मूँदु तो उद्धा जर फक्त पै इलेक्ट्रॉन सा प्वेस्टन आला, मैक्सिम्ट प्वेस्टन इलेक्ट्राँ चे ज़ेट, इलेक्ट्राँ चा क्वेस्टन आला तहां डाइरेक्ट फर्मुला पन यूज करू शक्तो, जर पोटेंचिल मदे आसेल तो, क्यूं आया 12.28 ला, जर आपन रूट मदे टकला, तहां फर्मुला आसा बेटुन दातो, तो, डीब्रोई चे क्वेस्टन सॉल करने चाटी, वास्ताना डीब्रोई वास्तो आपन, बटीब्रोई असस पेल करतो, डीब्रोई ली आईपोधेसीज दर कराया चासेल, तेर वेगवगड़े फर्म सेथ बगा, डीब्रोई वेवलेंग्चे, या वेव हाई बटाये वापरली, ऐचा मीदे हापन काइडिक एणर्जी हापली, हैचा मादे आपन छोल्टेज हापला, जोल्टेज फापला, पोटेज क्युन्चील, डीफरेंस हापला, आन्या हाँ सेपरेट D Analysis Review Size कुणा साटी कालना इलेक्ट्रान, हाँ कुणा साटी वापड़ाए चा नहीं है, प्रोट्रान था रगरा नहीं, फक्त इलेक्टरॉन चा आपना यहाा खाल चा पने, दोनी फोरमल्य उक्त इलेक्टरॉन डीब्रोवाई चाहा यवड़ास पाइटे और ही सिक्वेंस जी आस्ता मात्वाँचे ना उद्याकाई questions अग्वेगड़ा particles अगी ए पाटिकल्स जाह माल अट्या केसमाने टे अठांचे मास आणी चाही राज आएट आएटे युद पाईजे इलेक्ट्रॉन चाहा नीं तल्या कार्ड हो पाईजे एलेक्ट्रॉन चाहा नी पॉश्चेन युँशक्तो प्रोट आपन चार्ज आपन इस गेत हो और अल्फा चाज गएता ना 2E ब्रवबद मासे गेता ना यह से मास आए M अल्फा चा मास तो था चार पड़ और यांग मैं एल्ज्ट्रॉंधा मास गएक चा से छे हे अल्फा चा मास चा कोowa रिचा से हे अल्फा चा मास 1516 पर्टिकल आपने सिक्स टाइमस तॉ सेुए काई कंपरीजन लग्षाठ्थो हवे लगते। कंपरीजन महत्वाचे दिनक्तों पार्टिकल्स यही मास्च की थी घेचे और चार्ज की थी घेचे इंपोर्टन्ट है ब्रगवगड़े यही पार्टिकल दिले आपदेला चार्ज आने हैं हाइट आसले पाई, डूटे रहां जो दिला, 1H2 आसा जो पार्टिकल दिला, तो यहेचा मास 2M गेतो आपन, आणी चार्ज आछा E गेतो, डूटे रहां जो दिला तो, आपन लग्षाट्थे हो, तो इता कुट बराइश्टिकानी क्यों यहनारे, EM यहनारे तो चार्ज आनि मास जदले रिलेशन वेग्वयगड़ा पार्टिकल साथे, हाट ये बलेक महाइट पाईजे, आनि ही सिक्वेंस महाइट पाईजे, पूर्म, डीब्राइ है पुटे काई दिला है, पुटे काई ग्वेस्टन से पाँ, डीब्राइ वेवलेंक वर्चे, इम use to accelerate the electrons is increased four times potential difference then by what factor does the deroy wavelength associated with the electron change lambda for electron is equals to under root 150 by v but the relation indirectly is equal to under root of v under root of v so why is it 4 times? inversely proportional is 4.5 decreases obviously v as increase then lambda decrease then inversely proportional and 4 times increase then decrease by factor of factor of 2 2 factor ne decrease you can inverse the proportional to square root so lambda 2 by lambda 1 is equals to under root of v1 by v2 the potential v is equal to 4 v is equal to lambda 2 by lambda 1 v is equal to cancel 1 by 2 and lambda 2 is equal to lambda by 2 a proton is accelerated through a potential of v as a deroy wavelength lambda proton saati cha case dila proton saati wavelength lambda and potential ahe v wavelength lambda potential v and alpha particle comparison saati ek particle dila alpha is accelerated through same potential alpha saati pan potential v chen meaningitive rule z and local eighty quarter same origin , a TS mim mesam 2 same I mean mass same stick ची गरज नैं तो मैं आथा relation बनो तो lambda alpha upon lambda proton is equal to तो अगर inversely मैं जो root मदेशे नारे आ ता inversely relation है मैं जो alpha साटी mass को टेगील खली तो proton साटी mass को टेगील वरती तो परोटोन साटी charge वरती आनि alpha साटी charge खली तो काई-काई बन ला पला प्रोटोन साथी मास किती हैस्तो, प्रोटोन साथी मास सम्द M है, आल्फा साथी मास 4 M हैस्तो, चार पर्टो, प्रोटोन सा चार्ज E आसे हिल्ट, आल्फा चार्ज 2 E हैस्तो, M ला M कैंसल, E ला E कैंसल, मझे एचा आंसराले 1 आपोण 2 रूट्टू, आनि लैम्डा आल्फा विचरला है प्रोटों सा लैमड़ा होता लैमड़ा वर्ति जाइल आला लैमड़ा बाय तू रूत तू लैमड़ा इच वैल्याली लैमड़ा बाय तू रूत तू अंसर आसायला हो पूड़ेवा if kinetic energy of the free electron of mass M is doubled then what then its deep वेवलिंक चेंज़ बाइ दा फैक्टर अपलाला फॉर्मूला मही थी होता वेवलिंक चा इन दा फॉर्म ओ किनेटिक अनरजी तो होता लैंबडा इस इक्वल्स तो एच अपॉन अपॉन अंडर रूट तू यम एक तो एलेक्ट्रान बदल बोलता है थे कॉंस्टन रहना रह यह इस इस इसी कट्रोचट्राडप्रा पॉर्म्ड उस्ट्रांपर्ण मॉन किनेटिक तो फॉर्मॉण द cities अप्राए दृट्रांप्रून root 2 root 2 lambda by root 2 में जो 1 upon root 2 1 upon root 2 कुरद सा question काय दिले पा question number 10 आद डी ब्रॉय वेव्लेंथ of an electron have the same value mayaj یہ photon چी wavelength photon सांगेत लहा photon ची wavelength आणी wavelength for db db wavelength of electron same it प्रश्ण विचार ले, what is the ratio of energy of photon, energy of photon to kinetic energy of electron, kinetic energy of electron, की ती आसे, दोगान चा रेश्यो का है ऐसे लासे विचार, हाग प्रश्चन विचार, तो photon ची energy कशी काड़ना रापन, तर photon ची energy काड़ना रापन, तर photon ची energy काड़ना रापन, तर photon साथी formula माई तो तो लैमडा बरौबर H तर नी कड़ी, जोन चैनल साथी sacrificesी काड़ना रापन, माइ नर्जी मादे एचर, तरन अरजी काहिडी छी 맞ी, lyon, energy मोचे काट लिए, मोचे होड़ना रापन, MC स्क्रीन conspiracy भरौबर, नादा यहली एज स्क्वेर अपोन लैंबडा स्क्वेर इम खाली काइनेटिक इनेर्जी ते यहली काइनेटिक इनेर्जी एलेक्ट्रॉन्स रिखे गांदना अत्तास फर्मुला वो केटला पाई चाइस फर्मुला होता स्क्वेर मारला था काई मेड़ेल ek is equals to h square आपोन बाहर चान्चा square हुईल lambda चा square हुईल अनि 2m e electron ची वेवलेंग्ट है mc square आपोन इते बेटला h square आपोन lambda of electron चा square इन्टु 2m बड़ब यह formula चला परे तेक दा explain कुरा आपान्द आधि 2 चे formula लिए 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 न्मक हुआ को रहता आधि 2 चे वेवलेंग्ट है आपोन सेम दिल लिए हूथी lambda for electron और lambda for photon सेम है आधि में energy काटूंगे थे खी कै lambda for photon साथि formula काय होता lambda for photon साथि h upon mc बढ़ब अनि energy जर काड़ाइ चासिल photon ची तो तिया है m c square आता जर यहाला m ने multiply divide केला तो हाँ बनला m square c square upon m परोवर m square c square upon m आता mc ची value जरी इतुन डाकली यह चावरन बगा mc ची value कायाली h by lambda परोवर आता ते ता जर स्क्क्वेर करूं डाकला h square by lambda square m क्याला energy of photon पहला पाट जाला आता lambda of electron चा फॉर्मूला पहला lambda of electron is h upon under root 2m ek परोवर यह आता वरने ek ची value काड़ाईची एता ek ची value काया h square upon h square पहला lambda e चा square इंटू 2m आता जरला ek चा फॉर्मूला आता दोगांचा रेश्यो बीचारला वर्ती photon है आने खाली electron है आता हीजा रेश्यो डाक्तो गाए h square अपोन lambda square m lambda square m अपोन अल्चा साइड डाला h square divided by lambda e चा square इंटू 2m अपोन साइड पाली और अपोन अपने एनर्जु ओपोटोन कर या ईचरस नाई पढ़ना अपले दो इनर्जु ओपोटोन ला डाइरेक्ट वल्लीव आए अपले गले आता हैचा मदे जा गुष्टी कैंसल होता है त्या कैंसल कोरे याथ ह अनी ह कैंसल होई 2m वर्ती जाई 2m दर वर्ती गेला तर 2mc अपोन लामडा e चा स्क्वेर पन वर्ती जाई अनी खाली आला लामडा P इन्टु ह बरुआ अन् दोगांचा लामडा सेम दिला है जे कैंसल कोरूंट आपको है जे कैंसल होता है एक लामडा नी एक लामडा कैंसल काला मजा अंसरे एलावा 2m लामडा सी डिवाइड़ेड़ बाई एच आ रेशो होला पाई जे अपन जो एनर्जी आप फोटोन काड़ जोत्वो गुष्रा वे ने टेचा यह चानी सी रहात न सो डिरेक्ट एनर्जी चाहा एक फोर्मुला ने आत्ता डीवरः चा वेवलांग मेल सी कैनेटिक चाह काइग पाईडा आ आ इंहा धुनी एनर्जी चाह रेशो सर घेतला रांसर मैच होला पाईजे 2m लैब्डा ती अपाउन एच मैजा ऑप्षिन है काइनेटिक एनर्जी अप दो फोतोन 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 ची एनर्जी आनि काइनेटिक एनर्जी अप प्रोतोन फोतोन ची एनर्जी आनि काइनेटिक एनर्जी अप प्रोतोन ची एनर्जी आनि काइनेटिक एनर्जी गेतली फिलामड़ा फोतोन फोतोन साथी फोर्मूला काई है ह अपोन अंडरूट 2m ek चा फॉर्मूला बुनेंगे तो ek is equals to h2 upon 2m lambda photon चा स्क्वेर प्रोटोन स्क्वेर यह कुना साथ याले है प्रोटोन अब प्रोटोन साथ याले है आप प्रोटोन साथ याले है आथा काई सांगी इतले energy of photon energy of photon साथ काय फॉर्मूला होता है hc by lambda बर बर प्रोटोन ला मी pr लेतो आणि photon ला पीछ रहो जेतो मने confusion नहीं होना रहा है let lambda 1 and lambda 2 be the wavelength of proton and lambda 2 is of photon lambda 1 आणि lambda 2 चे ratio विचार ले लामड़ा 1 कुना साथ होता proton साथी तो में यहला आसली तो lambda 1 मंजे हा proton साथी है so pr करतो यहला लामड़ा फोटोन तेला फक्त पीठ होता हो आता लामड़ा चे रेशो घेतला तो तो एनर्जी चा कुंत्या पावर ला प्रोपोर्शनल है यह तेज लामड़ा चा फोर्मूला है अपले कड़े प्रोटोन चा लामड़ा सा फोर्मूला तो का यहला h upon under root of 2m ek अनि कली डिवाड़ कराएसे फोर्टोन चा वेवलेंग नें फोर्टोन चा वेवलेंग साथी फोर्मूला का यह लीत है पोटोन ची वेवलें, hc by e, hc by e, यह डाखोंदे तो hc by e, फक्त आपलेले e चा रेशो भी चालले e चा, बागी चा कुंता स्टम्स घेचा नहीं है, जो e ला मी वर्ती डखतो, वर गेला e, आने खाली आला e के, खाली आला e के, आता दोगांचे पन एनर्जी सेम अचे, e ज आरे श्वासा बन लाका, e upon under root of e, फेरा में आसली शकतो, e लासली तो rooty, rooty, खाली आले आली तो under rooty, under rooty cancel ला ला, मझे answer एला वा under root of e, n चे value वेचा ले लिए, under root of e मंजे काए, e चा power half, मझे n चे value काए अशला लावली, n चे value आली, 1 upon 2, n चे value आली 0.5, next का है देलाएपा ratio of wavelength of photon of energy E energy of photon देलिए E E is equals to hc by lambda ratio of wavelength of photon to that of electron of same energy इलेक्ट्रोन ची एनर्जी का है एक ते आत्तास भाई ला फॉर्मुला आपन एच स्क्वेर इते बनो लाई पाँ यम लामड़ा ओफ इलेक्ट्रोन चा स्क्वेर अनि हे पोटन है और ही तेचे एनर्जी ए फोटन चे आपने लाई सांगीतले जर दोगां छी वेवलेंग्टव फोटन अफ एनर्जी E to that ओफ एलेक्ट्रोन आफ सेम एनर्जी दोगां छी एनर्जी सेम है एकवेट करू डायर lambda e चा square lambda e फक्त lambda e ची value हागी हुँ मादा दोगान ना एक्वेट करना मादे आजो lambda e है यह फक्त value हागी हुँ lambda e ची value किते आली पा आई equation 1 होता है चातना आपन lambda p ची value बागी है lambda p आला hc by e energy सेम है so e स्थ होतो आण इथे आला lambda of electron is equal to h upon under root 2me आदा दोगान चा रिशो गहेचा है रिशो मादे वर्ती पाई जे photon खली पाई जे electron hc by e upon h upon under root 2me h ला h काई जाला? cancel 2me वर्ती आला 2me into c upon h अलियाला e पुरब अता यह e लाजर में आद गेतला सी तर भाहर राहिल under root of 2me अनि यहाँ e जर आद गेतला यहाँ बनला square e square a की यानि a की cancel जाला? में जे काई आला c into under root of 2me upon e c into under root 2me upon e तो d शुडबी दा आंसर उट साकाई जेला यहाँ? ओट इस दो मुमेंटम of microscopic particle having d-boy wavelength of 6 angstrom तो formula simple है मुमेंटम चा form मदे lambda बुरोबर h by p तो lambda मला काडा है सा h ची value का है 6.63 10 raise to minus 34 पी ची value का है मुमेंटम चाडा है आनि wavelength दिलिये wavelength की तिये साहा angstrom unit तो p बुरोबर का है आला? 6.63 10 raise to minus 34 divided by साहा angstrom आनि 10 raise to minus 10 तो हाँ जेवल पास 1.1 आला आनि power आला minus 2 vis आनि मुमेंटम चो युनिट का है कीजी मीटर पर सेकेंड आन्सर मैंच वाइला हावा option 2 1.1 इंटो 10 raise to minus 24 आप पुड़या है लास्स आर्टिकल डेवीशन और जर्मर एक्सपिर्मेंट आदा डीब्रोय ने जे हाइपोतेसिस मान लग प्रूफ देने से काम के ले पाँ डेवीशन और जर्मर पहलेंदा पाव्याद एक्सपिर्मेंटल सेटप का है होता अनि जातना कसव प्रूव के लग इतना क्या एक लो टेंशन ची बैटरी फॉटतन ची बैटरी लाओली explo आपकोला beitव आखको ठाकोलाओ खनेन पॉंट्ध के लग एक वाहर पड़ते एदेज एमिशन करतों आपन थर्मियोनिक एमिशन तेम्परेचर वापन इलेक्ट्रों ब्रेक प्रेक करून बाहर करते तल आपन थर्मियोनिक एमिशन आथ यह सगलें इलेक्ट्रों का फाइन्स बीम छा फांग मुदे जन्या सटी या शे 2002 बनौन पुड़े जन्या सटी इलेक्ट्रों ला अट्रेक्षन है productive hätten पॉधिटिव लावला पॉजिट्रों एका फाइन बीम चा फॉर्म मदे पुड़े पुड़े अडवांस होती इलेक्ट्रों ची बीम है असेट्रप ठेवला है वैक्ट्यूम चेमबर मदे माझे इलेक्ट्रों चा फ्लो ला तुमां मोशन ला पूनी आपोस करना नहीं है आरन आओ समगली क्रिश्टल ला निकेल चा निकेल चा कृस्ट्रों चा बीम करें स्कैट्र कर closely का करीद्द आप्सप्रीक्षे मा आधे यह और आत्म मे पिदुड़े शार्पान हैं इलेक्ट्रों समस्मा मे बाली आपान दिफ्रेक्षोन चा अबीअल्यवां सकक्या आथ equally कोडिशी opening गया श्रीट लाईट है नहें चाओ दर आपन लाइट टक लिए राइट इंसीडेंट के लिए या समूर ऐसलीट चा श्मूर दर मीएक स्क्रीन ठेोली तो अलिए या स्क्रीन ठेोली तो या स्लीट चा समूर चाज उरीजन है समूर चाओ हाँ इल्यूमिनेट होईलास पाई जे तो गर करना समुर लाइट है जे हाँ पाइट इल्यूमिनेट होना रचे तो गर हाजो पाइट है हाँ पाइट इल्यूमिनेट होना रे और हाजो पाइट है वर्चा अन यहाँ खालचा पाइट है तो शाडो रीजन है shadow region ने पढ़ है shadow region में से पान light Enter करते हैं आन Light एक diffraction pattern दाःपो शाओ आसा एक diffraction pattern दाःपो को दे ओके जीते Light ची Maxim intensityPart três jithe Light े, Central less. Central ला Maxima ब सद्सुय मैक्सिमा वन्तो नान्त Light ची Intensity कमी कमी वोच जयातै पण light finally shadow region मदे पन एंटर करते ही जी प्रॉपर्टिया है कि light corner वर्ण बेंड उन shadow region मदे एंटर करते पर अब यह प्रॉपर्टिला पन डिफ्रेक्शन मन दो आनि ही डिफ्रेक्शन प्रॉपर्टि वेवज दाख़ा दसता सिमिलर फेनामिना इलेक्ट्रोन बन दाको तो निकल चा कृस्टल बसन डिफ्रेक्टोर माझे स्कैटर हुँ तो फिनामेना दर मी परत काडायचा पर इतने केला पात रहा असाई न हाँ दाले diffraction pattern बरोगा जीते light ची इलेक्ट्रॉन की intensity जा है मला इते maximum मिला लिए अन्हें ही डिटेक्ट करने साथ इते galonometer सा कामत से तब का light electron हाई एक पारेटिकल है इलेक्ट्रॉन हाई पारेटिकल है तरी इते ची वेगवेगली intensity मिलते हीते intensity maximum मिला लिए इते intensity समझा 1,5 मिलाली हीते 1,4 मिलाली मैंजे पार्टिकल हासुन पन electron एक प्रॉपरटी शोगरते ती मैंजे कोंती diffraction ची प्रॉपरटी सो diffraction ची प्रपरडि शो गरत असलेम वडे एलेक्ट्राण पार्टिकल असुन पन वेव ची प्रपरिटी धाको तो इलेक्ट्राण लगोंत नेचर असले पायजे वेव नेचर कि जन्ना पार्टिकल नेचर आहे जन्ना वेव नेचर पनाशता है यह प्रूफ देचा काम गुणी केलो डेविशन आनी जर्माल में आता डीब्रोयलास प्रूफ होता हे कसा समझगा तरनी जे पॉजिटिव पोटेंशल वा परला होता एक्स्पिरिमेंट मदे ये पॉजिटिव पोटेंशल ची एक रेंज होती अनी तरनना माक्सिममम इंटेंसिटी जे होती इलेक्ट्राँ ची थी 54 अनी जर्फिट्राँ चा वेव लेंग्सा फॉर्मूला वा परला डीब्रोयल सा तो तो फॉर्मूला होता अनी रूत पॉट आख़गा वन फिफ्टी रफिटी भाई वी हज़ा वाल्यू टाकला 150 भाई 54 अनी यहला दिवाद केला होता अनी तीन ने दिवाद केला होता अनी आली आला 18 परत आला पर्फिट्राँ परथाला 25 भाई 9 अजिए पास भाई 3 गाई लेक्ट्राँ अनी ही सा एक फार्मुला होता दी ब्राक्स सा फार्मुला है basically, नि तचा वर्न जर भालु काली, ही तर ru value आले होती experimentally अनि theoretically जर भालु काली तर ती value यहते 1.65 न्स्तॉ मनेटः, लिउक्त्रणची wavelength experiment बरना आलेलि, अनि theoretically आलेलि, दुनी value जर पाहल ना तो close it and the value of the identity is formula वापरले आपन, आप formula दिला वता Debroy ने, आप formula दिला वता Debroy ने, आप formula दिला Debroy ने, अपन है चाद जे potential वापरले ते वापरले experiment वर ने, जे potential वापरले, जे वापरले experiment वर ने, तार थे का है, आजो experiment है, है Debroy चा hypothesis ला explain करतो, so this is basically the proof for Debroy hypothesis, इंदम सिंपल है, property कोंते वापरले हे लक्षाट खेवा है, okay, values, voltage लक्षाट खेवा मंजे value लक्षाट रही, maximum electron जे diffract जाले होते, बार बताचा एक angle है पा, आजो theta है, आज theta ची value है पन्नाज डिगरी, maximum electron जे nickel जा crystal पास्ना diffract जाले होते, पन्नाज डिगरी ला, आणि जे voltage जाला best result बेटले, ते होतो 54 होले, आज वापन आपन पुडे जाऊं, लामडाची value गाड़ा, आथी से मेते जावड़ पास, theoretical value जा, आज एक्स्पेरिमेंट जेलो तो, deviation आणि जर्मर चा, experiment मत, पुडे, काई आजोन जे हीला आलेली काई questions है, पाट पाट हेपन questions पाउन ग्योया, पाट हेला question काई दिलायपा, for monochromatic light of frequency, नियूचि वल्यु दिलिये, is produced by laser, the power emitted is 2 इंतो 10 रज़ तो मैनस 3 वात, पाट दिलिये, 2 इंतो 10 रज़ तो मैनस 3 वात, क्रश्न वीचल, how many photons per second, on average, are emitted by the source, तुम्हा दर आट्वा दासेल तो power चा formula आपन गेतला होता energy upon time energy of light काड़ाये चासेल तो n into h new upon t विचारली लिगोश्टे n by t ते विचारली आपला लहे n by t बरोवर काई h into new power upon h into new power ची value डाक्तो तायली पाहे ची value पाहे ची value किते आली बहुए अच्छ पावर ची value आली 2 into 10 raise to minus 3 upon h ची value आहे 20 by 3 into 10 raise to minus 34 निए new ची value किते होती 6 into 10 raise to 14 तो मिया दोन ला दोन सोबत सेपरेट केला तो तीन वर्ती जाई तो थ्री बन जा 3 अनि 3 टू जा 6 केला तो वर्ती दोन रात है खली 20 रात है power पाहे ला तो रख वर्ती माइनस 3 है अनि खली आहे माइनस 20 आज आला 1 by 20 माइनस 20 केला वर 10 raise to 17 1 by 20 साला 0.05 10 raise to 17 आज आंसर आहला वर 5 into 10 raise to 15 नंबर आप पोटोंस जा करेक्ट आंसर आसला पाई जे 3 पुर्चा काह सांग इतला है एसा केक्वेस्टिन जेही मेंस अपताले दोनादर चोभी सला ओर उनसर पुर्चा कनादरिशा आसजला पुर्चा काई छॉल मेंस 10 raise to 20 पुर्चा काई हा एचा सो बद कैंसल डाला नुव नोट ची वाली 1.6 10 raise to minus 19 अपन 10 raise to minus 34 अजर वर्ती गेला minus 34 plus 34 minus 19 अज आंसर गेला 1.6 34 minus 19 अजर केला ता पंधर है तो आंसर गेला 1.6 into 10 raise to 15 हा फॉर्मोल आपन हाई ला अगोला वर्क फॉंक्शन इस एक्वल स्टो एच इंटो नुव नॉट एच्छी वाल्यू टाकली सब्ता है वर्क फॉंक्शन ची वाल्यू एलेक्ट्रोन होल ची कशां मधे कनवर्ट केली जूल मधे पूट्साप हा का संहले लेक्शन अगी ड्यब्रोй वाल्यू इस सेbooks smoking, कि मिला इस फॉंक्शन ची वाल्यू अगोलए इस बी堡ियू की का फॉंक्शन ची वाल्यू इस पॉट्ट्रों चा यूला निजी इंजी, Ratio of Kinetic energy of electron to kinetic energy of photon Pourton चीज है kinetic energy है, electron चीज है kinetic energy Pour photon ची kinetic energy, basically energy of photon बद बदल Energy of photon सा उधर मी formula लिला, photon साथी लिता, formula का है Hc by lambda of photon, lambda of photon साथी formula आला Hc by energy of photon, अहिला पारत तक लियर जाघा पहला पाड मरम पाबार और सेंटर्च जाला ाथा सेकेंड एनरजी आफरन काले ओसे लामडा रफ फॉर्मैला कालें? दो यह आपर सेंगें, लामडा रिम्डा छावूगत चाहिबाई ओस द्रिवेषे masih मती सिक्ले स्कुले तो वेलोसिटी आफ एलेक्ट्रोन ला मला काइनेटीक एनेरजी तहना आंता मास ला काइनेटीक एनेरजी माझे आनोड आजे ते कसा करना मीकाँ ज़र काइनेटीक एनेरजी चा फॉर्मूला पाइला तो आए हाफ M V स्क्वेर रोल m बोरोबर काया आला 2 into kinetic energy ek मंझे kinetic energy upon v square okay तला ही ते put करतो h upon m चाज आगया आला 2 kinetic energy upon v square into v आता एक v आनि एक v कैंसल दाला आप v वर्ती जाहिल मंझे हा आला h into v upon 2 ek तो ही आली lambda for electron अन दोगांचा लामडा इक्वल है असा रहील है अरुबर ये वेलासिटी ओफ इलेक्रोन है तो वन मदेजी लामडा काल ले अनि तू मदेजी लामडा काल ले ती इक्वल है असा दिले तो फॉम वन एन टूजर मी सॉल कराइचे थरोल है मिल पाइला के समर आला होता है हC by energy of photon is equals to 2 into what is speed of electron it is 0.25C into 0.25C upon 2 into energy of electron kinetic energy of electron into hc by ep ओर ओबर आला h 2 into 2 into kinetic energy into kinetic energy lambda formula 2 into new 0.25C upon 2 into kinetic energy अपलाल ratio विचारल है kinetic energy of इते ह होता आवला अगारोगर इजी वाल्ये एह ची वाल्ये तेर टुएके होता आणि इते वीचा स्क्क्वेर होता एक वी कैन्सल दाले अगारोगर HC by EP यह पहल्या वर्नाल HC by EP आणि इन अन्तर सेकेंड वर्न H into 0.25 इजी वैल्यू आहे की वैल्यू है H into velocity of speed of electron is 0.25C upon 2 into EK HC, H आणि C cancel आपलेला ratio of kinetic energy of electron आजी हला वर्तिक है जै पुर्चि स्टेप कायाली kinetic energy of electron upon energy of photon is equal to 1 by 2 जसा है तसाच आणि 0.25 मी 1 by 4 लेला आज आणसर काया हलावा 1 by 8 आणसर हलावा 1 by 8 आपलेला काया दी लेला दोगांची wavelength equal है energy of photon ला नेमी चा formula आपला चावर्न लैंबड़ा of photon चा एक्स्प्रेशन मनुन गेला lambda p और अन लैंबड़ा of electron ला mv पनी ते एक चेंग होता कि मास बद्दल गाहिस बोलेल नहीं है मास ला आपन एलिमिनेट केला kinetic energy नी speed मादे करान kinetic energy नी speed मादे formula लागत होता आपलेला तो यह चावर्न आन ही कसा केले ही ते side ला है पा मास आनी kinetic energy सा conversion नंतर 1 आनी 2 वर्न वेवलेंग्थ इक्वल इक्वल है तो दोगान ना equate करूं रेशो आला 1 is to 8 पोड़े काह साहिए ले पा तू सोर्स अफ लाइट इमिट सा पावर अफ 200 वैट इमिटेड बाइच सोर्स अविंग वेवलेंग्थ 300 नानोमेटर और 500 नानोमेटर विल बी काह साहिए बेसिकली पावर जा फॉर्मूला है पावर जा फॉर्मूला आपन आसा लक्षा ठेवलेला e by t nव, energy ला काया गेच ओपता, h c by lambda आणि खाले t है पो आप लेले विचारले दोनी kेस मदे, n by t काया है से है विचारला n by t console 60, 2nd case, आणि 2nd case 2nd case मदे n by t चा रेडियू काया है आसा विचारला, रेडियू काय में वनला, फावर अपन पावर अपोन हC by lambda परावर पहला case मदे अनि दुसरा case मदे ये पहली case जाली अनि दुसरा case मदे same पावर अपोन हC by lambda second case परावर आथा J same है तरा उड़ून डगो है तबगा हC same है हC गेला निगून पावर पन same है आसा सांगी ले two source with same power तो पावर पन गेला निगून तो का है आला lambda two one upon lambda one upon one upon lambda two बंजे lambda two गेला वर lambda one खाली आला lambda two ची value का आए बगाना पास्चे नानो मेटर इते जाला 500 नानो मेटर अनि वेवलेंग पहला case मदे होती 300 नानो मेटर तो 0000 उल्ला अन्य आंसर क्या है इलावा five by three answer इलावा five by पुचा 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 monochromatic अच्छा repeat दलावाटते है आपन sol के लावता अच्छा बड़ो हाँ अच्छा लेला है एच आंसर होता five into 10 raise to 15 पुटे का जेले वर्क फंक्शन कि इंच्छ on of substance is three electron hold the longest wavelength of light that can cause the emission of photoelectron from this substance is approximate हाँ longest wavelength जे थ्रेशोड ब्रदल भी चारता है वर्क फंक्शन दिले फर्मूला शिंप्ल है वर्क फंक्शन आनी थ्रेशोड साथी बारा-चतार्ष्य डिवाइड बाय लाबड़ा-N0 आणि हे पाई जे इलेक्ट्रान होल्ड आणि हा पाई जे एंग्स्ट्राम मदें आपले आला प्रेश्वोल्ड वेवलेंट की चारलें तो 12 चार्षेला आमी तीन ने डिवाइड करतों यहां का इल 4,1,4,1,4,1 राएला 3,3 एंग्स्ट्राम युणिट यहां जे नानोमेटर मदे लिहाएचे चाला तो आपन तसले नार 4,1,3,3 नानोमेटर चार्षेला इजी होता क्वेश्ट्रान हा रिलेशन आपन केलेला है वर्क फॉंक्शन इस इक्वल्स तू 12 चार्षेला लॉंगेस्ट वेवलेंद का विचाली करना तेचा पली कडे फोटो एलेक्टिक पॉसिबल अस नहीं है तेचा अली कडे पॉसिबल है तो ही लॉंगेस्ट अस ते मैक्सिम्म जवाल्स ओप्शन का यासला पाईजे सेकेंड उड़सा पाः गीवन बीलो आर्दे टू स्टे सांगित लें फॉड्प सॉड़्प सॉड़री टू फॉड्प सोड़्ोप संसितुम इर्च वर दू पर लॉड्प सॉड्स नहीं पॉंड्री वर्स फ्रिक्वेंशी था ऊचली आसला पाईजे पॉस्ट दो है नहीं बीलिमीट फोटो ऩिट्रॉस फ्रिक्वेंशी इस दा પેકન વાલા મીટરાલ્ચન આથભગા જાર મીયાલા એક્સયનડ કેલા ખાલચા શઈલા કેલા ઘાલા हीजिते कट करता है हhmm या वैल्ली ले आपन काएमा देले हुँआ कीजी वैल्यू क्पष्ण बाय वर्क फंख्ष्ण डिवैडदड बाय वर्क फंख्ष्न बाय कम्ठी वैल्ली जास्ता दिस्ते तर सेकेंड मेटल साथी M2 साथी जे वर्क फंक्शन है जासते कुना पेख्षा फर्स मेटल पेख्षा करंग्राफ आसा होता ना अग्राफ होता आ एक होता नहां सेकेंड है इम वान हैं ही M2 है पेख्षा अग्राफ है जी पनीब है मेटल टो है मेटल अग्राफ था dh both अग्राफ था टो था करंग्राफ फॉर्क फंक्शन साथ होता भीक मिस पॉर्क फंक्शन उक्शन का यूचे और Te vers एनर्जी बरबर का एला एनर्जी माइनस वर्क फंक्षन जासते है जिते काइनेटिक एंदर्जी का एसलिए पाइज आपन दो अंदर केसेज गेट लेए एनरी एनर्जी 10 ए समझे एका केस में तीन एलेक्ट्रोन होल्ट है डहा माई नस prin का ए बनदा नेका केस में तीन गते फॉर्क फंक्षन पाथ है जे एक बन चाइनेटिक एंदर्जी का ने ते बन सक्यां जेते वर्क फंक्षन लाशक रहाते है जेते गह्मीगि coração कुवर्क फंक्शिन क्मी है difficulty आपन तुन कम एकट इडहते कार थैरो ने Ko तो यहीं केंदर जी वादी केंदर जवाली M2 केंदर मभाग़ ज़रright and M1 जाहित था काकिने एंदर सीवाली M1 केंदर जभाग़ हो आ certo जिसायद. जिसे सेटमें 1 is the one correct and स्टमें 2 is incorrect आपला अंसर वरह भरा राश् Day नेक стपा काहे सांगी है वेन यूवी लाइट वेवलिंग 300 नैनोमीटर इस इंसिरेड अने अने डेल सर्फेस. वेविं वर्क फंक्षण 2.13 एलक्टोनल्टॉ नोट ची वैल्यू दिलिया 2.13 एलक्टोनल्टॉ लाइट ची वेवलिंग सांग इतली किती पडली स्ट्रापिंग पोडेंशल काया से सुपाय हां एनर्जी काड़ूंग गिवया तो आले लिया लाइट ची वेवलिंग दिलिया तीन छे तो बारा हदार चार्शे यह नानोमेटर मदे हां लैंक्स्टोम मदे कर खेल तक के तीन हजर दोन जीरो कैंसल दाले अपतास केलेट के लो होता आं जोड़ पास 4.13 एलेक्ट्रों होलता है था लाइट ही आले लिद्ट हवर्क फंक्शन अनर्जी मारण चैनल्थी तो आइंस्टैन जाएक्वेशन काहे होता वार्क फंक्शनल् नें वहले को आ होता है। तो काइनेटिक की ती भेटलेगा। दोन इलेक्ट्रोन होता। कार्मूला होता? E E X stopping. E E सब्सक्रान दिला। Stopping की ती भेटला। Stopping potential मैं असा potential मैं कि मैक्सिमुम किनेटिक एनर्जी वाला फोटो-उलेक्ट्रोन देखा। पॉरबल नेक्स्ट वांसर काया पायजे 2V, इसी होता आपने, प्रोतोन औन एलेक्ट्रोन औन अल्फा पाटिकल्स हाव सेम एनर्जी, येन दीप्रोई वेवलेंग्स विल बी कम्पेर्ड आपने, लामडा सा फोर्मूला माहित पायजे, काइनेटिक एनर्जी चा फॉर्म मा सेम एनर्जी चान है, फो है, है एनर्जी सेम है, फोह रिंदमा फॉर्म एन्छी प्रोउो प्रोईम का ये स्क्मर्टा फोर्मूला जाता मास भगेतलो है आलपातो院 मास सागा है जासते थे म्प्रोट़्ाउन सबाच है औन। इलेक्ट्रस हा तो मास प्रोपोसिला which is greater than lambda of alpha the mass over inversely relation is for same kinetics पांस रासेल हावा electron ची जासत नंतर proton ची आनि नंतर alpha हाई option number 2 of option number 2 असला पाई लेक्ए ओके ठीके हाला लास्ट साग्वेशन होता, थेंक यू